रिकॉर्डिंग स्टार्ट হয়েছে রে?
सर स्टार्ट हो गया हाँ सर।
ओके ओके ठीक ठीक है चलो। अच्छा तो फिर हम लोग स्टार्ट करते हैं सर। सरस्वती पूजा तो सबने मनाया, हम लोग अभी स्टार्ट करेंगे फिर से General Law का क्लास, मंडे है तो General Law, ठीक है। अच्छा, good morning again to all of you. हाँ, तो General Law and Jurisprudence में बात करना है, और अभी हम लोग बात कहाँ कर रहे हैं सर, याद है किसी को कि Jurisprudence General Law में क्या चर्चा चल रहा है? Source Of Law, ताई तो? अरे Source Of Law में बात करें ना, मतलब ये जो पूरा जो लॉ सिस्टम है, ठीक है, that is in India as well as throughout the world,
हाँ सर।
Source of Indian law.
source of Indian law as well as source of law, मतलब इंडियन लॉ तो ऑब्वियसली बिकॉज हम लोग इंडिया में हैं और हम लोगों को जो काम वगैरह करना होता है इंडिया के अंदर ही करना पड़ेगा, चाहे आप एक कंपनी के अंदर रहो, एक सोसाइटी के अंदर रहो, तो आपको इंडियन लॉ तो समझना ही पड़ेगा, but more focus is given on Indian law as well as source of law, ठीक है, मतलब थ्रू आउट द वर्ल्ड, ठीक है, लॉ का सोर्स क्या है, इसके ऊपर ये पूरा चैप्टर बेसिकली executive लेवल में फोकस करता है। <clears throat> तो लास्ट वीक हम लोगों ने Source Of Law का एक ओवरव्यू देखा था, उसमें इंडियन लॉ का हिस्ट्री, लॉ ऑफ इंडिया का एक डिटेल्स डिस्कशंस आप लोगों के साथ मैंने किया था, और काफ़ी काफ़ी इंटरेस्टिंग भी था और काफ़ी, अ, मतलब, अ, कंप्लीट एक हॉलिस्टिक अप्रोच था लास्ट क्लास जो था, जिसमें पूरा इंडियन लॉ के बारे में एक, एक क्रिटिकल एनालिसिस मैंने आप लोगों के साथ कोशिश किया था बताने का कि भाई जानो भाई कम से कम हमारे देश का लॉ कैसा है, मतलब आज जो लॉ चल रहा है इससे पहले का सिस्टम कैसा था, ठीक है, या फिर पहले से आज के ज़माने में लॉ में कितना चेंजेस आया, ठीक है, और चेंजेस के पीछे रीजन क्या क्या रहा, और आज भी पुराना जो, पुराना जो इंडियन लॉ है वो आज भी इंडिया में कितना एप्लीकेबल होते हैं, बहुत एप्लीकेबल होते हैं। तो आज की क्लास में क्या बात करेंगे सर Source Of Law में, जैसे कि अगर आप लोगों को याद होगा, मैं आप लोगों को ये भी बताया था Jurisprudence के साथ General Law का जो डिफरेंस है, जैसे याद होगा आप लोगों को कि लॉ जो है ये एक क्या कॉन्सेप्ट है, लॉ मतलब जो रूल है उसको अप्लाई करो, है ना, जो रूल बनाया गया है उसको अप्लाई करो। बट Jurisprudence ऐसा है क्या? Jurisprudence का क्या मतलब होता है, लॉ के साथ Jurisprudence का क्या डिफरेंस होता है, याद है क्या आप लोगों को, किसी को भी? What is the basic difference between law and Jurisprudence? अरे कोई तो बताओ, भूल गए क्या?
सर लॉ ল ল এর নলেজ ছিল। ল এর নলেজ বেসিক্যালি যেটা Jurisprudence বলছি।
हाँ जूरिस जूरिस का मतलब तो लॉ होता है एंड प्रूडेंस का मतलब होता है नॉलेज ठीक है? जूरिस मतलब लॉ एंड प्रूडेंस मतलब नॉलेज तो Jurisprudence का मतलब क्या हो जाता है, ठीक है? Jurisprudence का मतलब हो जाता है नॉलेज Of Law ठीक है? That is okay but मैंने आप लोगों को एक एक चीज लिखाया भी था, अगर आप लोग कॉपी में गो थ्रू करोगे लॉ और Jurisprudence के बीच में एक डिफरेंस भी आप लोगों को मैंने बताया था कि there is a certain differences between law and jurisprudence तो Jurisprudence क्या होता है? Jurisprudence बेसिकली जो लॉ ऑलरेडी एग्जिस्ट है, एग्जिस्ट एग्जिस्टेड जो लॉ है, ठीक है, जो लॉ ऑलरेडी हमारे सोसाइटी में चलता है, डिफरेंट काइंड ऑफ, चाहे आप कंपनी लॉ ले लो, आप बिजनेस लॉ ले लो, आप मर्केंटाइल लॉ ले लो, आप इंडस्ट्रियल लॉ के बारे में बात कर लो, आप इकोनॉमिक लॉ के बारे में बात कर लो, आप नॉर्मल कोई भी, आप कोई भी लॉ उठा लो, ठीक है, सिविल लॉ के बारे में बात कर लो, जो लॉ एग्जिस्टिंग है उस लॉ में सवाल करते हैं Jurisprudence कि ये कितना सही है, कितना गलत है, कितना जस्टिफाइबल है, ठीक है। तो ये मेनली Jurisprudence और लॉ के बीच में ये बहुत बड़ा मतलब <clears throat> फर्क हो जाता है। लॉ मतलब क्या कि भाई जो है वो है, ठीक है, लॉ सिंपल यही बात करता है, भाई ये बताया गया है ये मानना पड़ेगा, ठीक है। बट Jurisprudence थोड़ा सा हटके बात करते हैं, Jurisprudence थोड़ा सा हटके बात करते हैं। Jurisprudence क्या करते हैं, वो चर्चा करते हैं, वो सोचते हैं कि covers whole body of legal principles in the world, सारा दुनिया भर में जो भी लॉ है उसके बारे में चर्चा करता है, कौन से कंट्रीज में क्या हुआ है, हमारे देश में क्या हुआ है, सारे के सारे चीज़ों को लेके ना Jurisprudence एक लॉजिक पे बात करता है। कॉपी चेक कीजिएगा, आपको मिल जाएगा, ठीक है, किस तरह से एक मतलब स्मॉल ओवरव्यू के साथ मैंने आप लोगों को ये चीज़ लिखा भी था। और साथ में law of India, Indian law का हिस्ट्री, ठीक है, एकदम हम लोग का जो पुरान पुरान वेद वेदांत के ज़माने में जो लॉ चलता था और आज भी वो सब लॉ चलता है, तो उसका कुछ कंफ्यूजन्स, कुछ आज के डेट में मॉडर्नाइजेशंस, ठीक है। उसके बाद मुगल एरा में मुगल मतलब जिस तरह से इस्लाम लॉ हमारे देश में फैला, उसके बाद इस्लाम लॉ और इंडियन जो पुराना लॉ है, ठीक है, जिसको हिंदू लॉ के नाम से जाना जाता है, उसका एक मेल जुल में ही हमारे देश चल रहा था, मतलब लास्ट ब्रिटिश आने से पहले, ठीक है। उससे पहले तो मुगल आने से पहले तो ऑब्वियसली प्योरली इंडियन लॉ ही चलता था, मतलब जिसको आप हिंदू लॉ बोलते बोलते हो नॉर्मली, ठीक है। और अभी ब्रिटिश आने के बाद जो लॉ सिस्टम में बदलाव हुआ है वो मेनली ब्रिटिश अपने हिसाब से बनाया है, उसमें काफी थोड़ा मॉडर्नाइजेशन भी है, थोड़ा उसका भी अपना रूल्स रेगुलेशन जो ब्रिटिश या ब्रिटिश कॉलोनी वाले कंट्रीज में जैसे चलता है वैसा हमारे देश में भी लागू हुआ है। और ब्रिटिश चला गया सर 75 इयर्स बैक, ठीक है, तो 75 साल पुराना, मतलब 75 साल पहले जो लॉ वो छोड़ के गया, हम लोग ना उसी से थोड़ा बहुत कुछ लिए। और जैसे आप लोग जानते हो, जैसे कॉन्स्टिट्यूशंस को फॉर्म करने वाले the famous personality जैसे कि बी आर अंबेडकर जैसे, और भी उनके साथ और भी काफी लोग थे जो लॉ मेकर्स हैं हमारे देश में, जिन्होंने संविधान को बनाया, उन्होंने not just British law, British law को छोड़ के और भी डिफरेंट कंट्रीज, तो उसमें अमेरिका है, ऑस्ट्रेलिया है, रशिया है, ठीक है, डिफरेंट कंट्रीज का अलग अलग सोच को एक जगह में इकट्ठा करके भारत का नियम को बनाया। ये रिसेंट ट्रेंड में चल रहा है, लास्ट 70-75 इयर्स में हम लोग ये चीज देख रहे हैं। तो उसी चीज में बातचीत अभी चलेगा सर, ठीक है। तो मैंने आपको जैसे बताया था लॉ, लॉ क्या है, looks for rule relevant to given situations, but jurisprudence क्या है, we ask what is required for a rule to be a legal rule, ठीक है, क्या जरूरत है, ठीक है, हम सवाल करते हैं Jurisprudence पे। Thus the object of jurisprudence क्या हो गया, is not to discover new rules but to reflection on the rules already known, ठीक है, जो रूल्स ऑलरेडी है उसके बारे में और पूछताछ करना, उसका रिफ्लेक्शंस को देखना कि सोसाइटी में क्या जरूरत है। तो ये काफी इंटरेस्टिंग एक एरिया था जो मैंने आप लोगों के साथ लास्ट वीक डिस्कस किया था सर, ठीक है। लॉ क्या है, रीजन करते हैं, ठीक है, ट्रू मीनिंग ढूंढते हैं, intention of its makers while arising law. Jurisprudence क्या है, लॉ मेकर्स को हेल्प करते हैं while asking laws, जजेस एंड लॉयर्स को हेल्प करते हैं लॉ को इंटरप्रेट करने में। तो ये कुछ बेसिक फर्क मैंने आप लोगों के साथ डिस्कस किया था। तो टुडे आज क्या करने वाले हैं सर, आज आपके साथ मैं हिस्ट्री और लॉ ऑफ इंडिया के बारे में और बात नहीं करूंगा, लेकिन <clears throat> मैं आज आपके साथ, जैसे कि लास्ट वीक में मैंने आपको बोला था कि अभी हमें इंस्टीट्यूट के मैट के अंदर जाना है, CS इंस्टीट्यूट के मैट के अंदर, और यहाँ से हमें ना डिफरेंट डेफिनेशंस को पढ़ना है। सर बहुत ज़रूरी है क्या डेफिनेशन जानना? सर ज़रूरी है, ठीक है, because अगर आपको पता होगा कि हम लोग लास्ट में डेफिनेशंस पे ही बात कर रहे थे ज़्यादातर, ठीक है, definition of jurisprudence, definition of law, different kind of definitions law के बारे में डिफरेंट ऑथर्स ने दिया है। और ये एग्जाम में ना काफ़ी, अ, कहीं ना कहीं छोटा मोटा क्वेश्चंस हो या बड़ा क्वेश्चंस हो, कहीं ना कहीं कनेक्टेड पूछ लेते हैं। मतलब इसमें आपको डेफिनेशंस का भी नॉलेज होना चाहिए कि भाई लॉ के बारे में डिफरेंट एरा में, डिफरेंट एरा, एरा मतलब समय में, डिफरेंट लोगों ने, डिफरेंट लोगों ने मतलब कौन से लोग, कोई भी आम आदमी नहीं सर, लॉ मेकर्स, जूरिस्ट, ठीक है, एकेडमिशियन, ये लोग ना अलग-अलग लॉ के बारे में डेफिनेशन दिया है। तो हम लोग अभी यही देखेंगे, उसमें फिर से एक बार हिंदू मुस्लिम लॉ के बारे में ही बात करेंगे, हाँ, और ये क्रिश्चियन लोग जो आ-, हमारे देश में आए उसके बारे में भी बात करेंगे। तो ये अलग-अलग नियम हमारे देश के अंदर भी चला है और दुनिया भर में भी चल रहा है। तो इसका अलग-अलग डेफिनेशंस, तो लॉ क्या है, इसका कोई हार्ड एंड फास्ट रूल तो है नहीं, बट समय के साथ अलग-अलग लोगों ने जो लॉ के बारे में बोला है उसका नॉलेज लेना जरूरी है सर। I hope आपको समझ में आ रहा है सर। हेलो, क्या रे बात समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है? अगर लास्ट वीक का क्लास आप लोग किए होंगे, अगर लाइव में किए हो तो ठीक है, अगर रिकॉर्डेड में भी किए हो तो प्लीज़ ज़रूर देख लेना अगर बाई चांस नहीं किए तो, ठीक है, because उसमें एक पूरा हॉलिस्टिक अप्रोच था। लेकिन आज मेरा थोड़ा मतलब डेफिनेशन वाइज मैं बात करूंगा, डिफरेंट, uh, पर्सपेक्टिव वाइज बात करूंगा, ठीक है। तो जैसे, uh, at the heart of the legal enterprise lies an important concept of the law.
That is owing to the social inclination of interest in favour of business, ठीक है, मतलब लॉ जो है वो बिजनेस के फेवर में किस तरह से काम कर रहा है। इट इज ऐसे जैसे कि आप लोग कंपनी सेक्रेटरी बनने वाले हो या चार्टर्ड अकाउंटेंट बनने वाले हो या फिर आप कोई लॉयर्स बन रहे हो, तो आपको बिजनेस एनवायरनमेंट के साथ काफी कनेक्ट होना पड़ता है। तो इन that perspective आप लोगों को हमेशा मतलब नॉर्मल जो General Law है उसके बारे में भी हमेशा एक प्रॉपर आइडिया होना बहुत जरूरी है। और जैसे कि आप लोगों को पता है कि अगर कोई CS नहीं बन रहा है, अगर कोई सीए नहीं बन रहा है, लॉयर्स नहीं बन रहा है, तो क्या उसको लॉ नहीं जानना चाहिए? सर उसे भी लॉ जानना चाहिए। जैसे कि आप लोगों को पता है कि ignore-, ignorance of law is not an excuse, है ना। अगर कोई कभी भी, कोई भी इंसान कभी लॉ के कारण में उसको कोई प्रॉब्लम होता है, से फॉर एग्जाम्पल उसने कोई काम कर दिया, किसी भी तरह का कारनामा कर दिया, पर उसको पता नहीं है कि ये लॉ में मना है, ठीक है, और फिर वो बाद में बोलता है कि मैंने कभी लॉ नहीं पढ़ा तो मुझे नहीं पता कि ये लॉ एप्लीकेबल होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए, तो मुझे माफ कर देना चाहिए। तो सर कॉन्स्टिट्यूशन एकदम क्लियर कट बताते हैं, इवन हमारे संविधान क्लियर कट बताते हैं, ignorance of law is not an excuse. So चाहे आप चार्टर्ड बन रहे हो, CS बन रहे हो या ना बन रहे हो, या CMA बन रहे हो, या लॉयर्स बन रहे हो या ना बन रहे हो, फर्क नहीं पड़ता, लॉ का नॉलेज सबको होना चाहिए, ठीक है। तो आप सोचो कि भाई एज ए कंपनी सेक्रेटरी नहीं, एक आम आदमी की तरह ही आपको लॉ जानना चाहिए और उस हिसाब से आप source Of Law को भी अच्छे से जानोगे। तो it is essential to understand the basics of law. Without an understanding of the concept of law, the orientation and motivation towards attainment of justice is found missing. अगर आपका नॉलेज प्रॉपर नहीं होगा लॉ के बारे में तो फिर क्या प्रॉब्लम होगा? प्रॉपर जस्टिस नहीं मिलेगा। फिर ये जस्टिस और अनजस्टिस, ये दोनों चीज बहुत वाइटल होता है लॉ में, ठीक है। अगर जस्टिस अनजस्टिस का बात कर रहे हैं तो आपको मेरे को मेरे दिमाग में एक बात घूम च-, चलाया सर अभी बोलते बोलते, सर लॉ क्या है इसको समझने के लिए जस्ट मैं आपको पूछना चाहता हूँ, क्या आप लोग महाभारत के बारे में जानते हो? सर पूछना नहीं चाहिए बट फिर भी पूछ रहा हूँ, क्या आप सबको महाभारत जो हमारा जो एपिक है सर, हाँ Indian epic Ramayana and Mahabharata, आप लोगों को पता है सर? सर फिर से सोचोगे कि मैं भारत का लॉ बता रहा हूँ, नहीं भारत का लॉ नहीं बताऊंगा अभी आपको, मैं बस आपको महाभारत के बारे में पूछ रहा हूँ। क्या आप लोगों को नॉलेज है महाभारत के बारे में? हाँ सर, पढ़े हो बचपन में, सुने हो बचपन में? अरे कुछ तो किए होंगे सर। क्यों पूछ रहे हो मैं अभी बताता हूँ आपको, है ना।
Yes sir.
इसलिए पूछ रहा हूं मैं क्योंकि महाभारत में लड़ाई तो बहुत हुआ है, लड़ाई देख के कई बार ऐसे हमारे सोसाइटी में बोला जाता है कि महाभारत घर पे रखना नहीं चाहिए क्योंकि महाभारत रहने से घर में लड़ाई होता है। सर बात ऐसा रखना चाहिए नहीं चाहिए इस तरह का मैटर में हम बात नहीं करने वाले, बट महाभारत का एक छोटा सा पॉइंट आपको मैं बताना चाहता हूँ कि ये जो यहाँ पर एक लाइन एकदम स्टार्टिंग ऑफ the आपके किताब में स्टार्टिंग में एक चीज बोला है कि the orientation and motivation towards attainment of justice is found missing if you don't know the law. अगर किसी भी सोसाइटी में लॉ, पहला बात आपको लॉ जानना चाहिए, दूसरा बात अगर आप लॉ ठीक ठाक से भी नहीं बनाते हो, अगर आपका लॉ प्रॉपरली नहीं बन रहा है, कंट्री का जो लॉ है वो अगर प्रॉपर नहीं है, एक प्रॉपर जस्टिस सिस्टम अगर मिसिंग है सर, तो फिर सोसाइटी तो खत्म हो जाएगा सर। मतलब सोसाइटी सर गलत लोगों के हाथ में चला जाएगा, गलत लोग गलत वे से सोसाइटी को रन करेगा। तो इसलिए मैं महाभारत का एग्जाम्पल इसलिए तो फिर से मेरे दिमाग में आ गया, because ये सबसे पहले एक बात आपको बता दूं कि कुरुक्षेत्र का जो युद्ध हुआ था, आप लोग महाभारत को जरूर समझो सर, ठीक है, मारपीट जरूर देखो, उसमें डिफरेंट कैरेक्टर है जरूर देखो। हाँ, पांडव से लेके कौरव से लेके दुर्योधन से लेके अर्जुन से लेके कृष्णा से लेके सबको जानो समझो। क्यों? Because अगर आपको लॉ समझना है ना तो महाभारत को समझना बहुत जरूरी है सर। इसमें एक चीज है, ये पूरा का पूरा महाभारत का जो लड़ाई है वो कि, किस लिए है? अगर आप लोग थोड़ा सा भी सुने हो किसी से भी या पढ़े हो कभी, किस लिए है महाभारत का लड़ाई? कृष्ण भगवान अर्जुन को जो सीख देता है, जो टीचिंग्स देते हैं महाभारत में, पूरा का पूरा महाभारत में, वो बस एक ही चीज का टीचिंग्स देते हैं सर, न्याय और अन्याय। अन्याय के विरुद्ध लड़ो और न्याय को प्रतिष्ठा करो। इसलिए अपने ही भाइयों के बीच में लड़ाई लड़ा गया सर। हाँ, अपने भाई को अर्जुन बार बार बोल रहे हैं, मैं अपने भाई को कैसे मार सकता हूँ, मैं अपने ताऊजी को कैसे मार सकता हूँ। हाँ, जो आपका धृतराष्ट्र थे वो अर्जुन के ताऊजी थे, दुर्योधन का पिता थे। हाँ, गांधारी उसका आ, मतलब ताईजी थे, मतलब जिसको हम लोग बंगाली में बोलते हैं जेठी माँ, हाँ मतलब बड़ो माँ या जेठी माँ जो भी बोलो आप। और धृतराष्ट्र थे उसका तो जेठू या फिर मतलब बड़ो बाबा, जो भी आप जो भी नाम से पुकारते हो, ठीक है। तो जस्ट ट्राई टू अंडरस्टैंड, अपने ही अंकल को, अपने ही आंट को मारा जा रहा है, उसी के बच्चे को मारा जा रहा है। क्यों? युद्ध किस लिए? क्योंकि दुर्योधन जो कौरव के तरफ से लड़ रहे थे, मतलब बेसिकली जो कौरव के लीडर थे, शकुनी मामा जो उसका मामा थे, जो भड़काया था पांडव को अपने राज्य से, क्या किया था, राज्य से पांच भाइयों को निकाल दिया गया था कॉन्स्पिरेसी करके। हाँ सर, उन, उनके साथ धोखाधड़ी करके, क्योंकि उनका अच्छाई का क्या किया गया था, वो अच्छे थे तो उनके अच्छाई का क्या किया गया था, लाभ उठाया गया था। अच्छाई का लाभ उठा के अगर तुम किसी को देश से निकाल दोगे, राज्य से निकाल दोगे, हाँ, इवन ऐसा भी बोला था कि जब कृष्ण भगवान बोला था ठीक है हम लड़ेंगे नहीं, ठीक है हम लड़ेंगे नहीं, हमें बस पांच गांव दे दो। हाँ सर, हमें बस पांच गांव दे दो। जानते हो सर आप लोग, लड़ेंगे नहीं। कृष्ण भगवान लास्ट एक बात किया था, ठीक है, कि ठीक है हम लोग किसी को कोई लड़ाई नहीं लड़ेगा, बट पांच गांव दे दो, हम लोग चल जाते हैं। तो फिर दुर्योधन क्या कहा था जानते हो? बोला था कि बिना युद्ध में एक मिट्टी का कण तक नहीं देंगे, एक मिट्टी का कण तक नहीं देंगे। मतलब इसको हम लोग बंगाली में ऐसे बोलते हैं कि बिना युद्ध नाही देवो सुचोग्रो माटी या सुचोग्रो मेदिनी। I hope you all know about this kind of things, ठीक है। इवन उसी का एक पार्ट था सर इंद्रप्रस्थ। आप लोग इंद्रप्रस्थ जानते हो? ये जो आज का दिल्ली में आप लोगों का सी इंस्टीट्यूट का ऑफिस भी है सर, ठीक है, इंद्रप्रस्थ मार्ग, ठीक है, जो दिल्ली में है आज का। ये इंद्रप्रस्थ उसी उसी जमाने में बना हुआ था, उसी जमाने का था, जो एक्चुअली इंद्र ने, इंद्र के बर से अर्जुन ने इंद्रप्रस्थ को बनाया था, तभी तो नाम पड़ा इंद्रप्रस्थ। बहुत पुराना बात है।
बहुत ही पुराना, शायद पाँच हज़ार साल, दस हज़ार साल पुराना बात होगा। तो पॉइंट क्या है? पॉइंट तो सर वही जस्टिस और अनजस्टिस पे अटका हुआ है। हाँ, लेकिन लास्ट में फिर भी वो लोग नहीं माना, तो कृष्ण भगवान तो सर पूरा खेल चला रहा था और अल्टीमेटली पांडव को न्याय प्रतिष्ठा करने के लिए उनको ही लड़ाया। भगवान ने खुद आके नहीं लड़ा, उन्हीं ने लड़ा। तभी तो पांडव भी अपने सारा का सारा पुत्र को खोया था, जितना उनका अपना बच्चा था सब उस, उस युद्ध में मारा गया था। तो कौन अपने बेटे को मरवाना चाहता है? युद्ध लड़ के जीन, लड़, मतलब लड़ के लेना पड़ता है, ये चीज वहाँ पर दिखाया गया। जस्टिस अगर प्रतिष्ठा करना हो तो अनजस्टिस को हराना पड़ेगा, यही तो लॉ का आधार है सर। और यही पूरा अगर आज का अगर आप चर्चा देखोगे, मैं महाभारत से स्टार्ट इसलिए किया, आपको ऐसे शायद फीलिंग आ सकता है सर क्या फिर से आप पुराने इतिहास में चले गए। नहीं सर, आज का डेफिनेशन का एक एक पॉइंट मैं बात करूँगा। आप अगर महाभारत किसी जगह में आपको लगे कि महाभारत इसमें नहीं है तो आप मेरे को बोलना कि सर इसमें महाभारत नहीं है। Just try to understand the Mahabharata. If you understand the Mahabharata, मैं आपको गारंटी देता हूँ आपको लॉ में कभी दिक्कत नहीं होगा, because Mahabharata is all about establishing the justice against the injustice. Okay, ये पूरा महाभारत यही है। So please try to understand if you understand the law. ठीक है, अगर आप इसमें देखना चाहते हो आप, और ये भी बता दूँ आपको, महाभारत वर्ल्ड का सबसे, जैसे हमारा कॉन्स्टिट्यूशन वर्ल्ड का सबसे लॉन्गेस्ट रिटर्न है ना, उसी तरह के हमारा महाभारत वर्ल्ड का सबसे लॉन्गेस्ट रिटर्न एपिक भी है। ठीक है, मतलब इतना बड़ा एपिक दुनिया में और नहीं है, सबसे बड़ा एपिक। जैसे कॉन्स्टिट्यूशन है, ठीक है, कॉन्स्टिट्यूशन 1950s में लिखा गया, 1949, 50, 51 में लिखा गया उस दौरान में, ठीक है, और अपना महाभारत लिखा गया आज से 5000 साल, 7000 साल पुराना। अभी प्रॉपर डेटा नहीं है कि कब लिखा गया था, ठीक है, लेकिन ऑलमोस्ट 5000 इयर्स एगो, कम से कम, कम से कम, उससे ज्यादा हो सकता है। इसको लेके विवाद है कि 5000 साल की, 17000 साल की, 80000 साल, no one knows, but scriptures आज भी मिलता है, कहीं ना कहीं बात चलता है, तब भी वो सबसे बड़ा था। आज भी, आज के डेट में भी महाभारत लिखा हुआ, जो जिस तरह से महाभारत का पूरा का पूरा सिस्टम बना हुआ है, वो भी वर्ल्ड का सबसे बड़ा एपिक है। आप चाहे तो गूगल कर लो, ठीक है। तो ये जस्टिस और अनजस्टिस, ठीक है, ये पूरा लॉ का मेन पार्ट है सर। और ये source Of Law आपको बार बार वो चीज याद दिलाएगा। तो moreover, without comprehension of the cognitive and technological foundation of the discipline, pedagogy becomes a mere teachings of the rules. The objective behind this is to present various statutes, बहुत सारा rules, regulation, cases, procedures, practices and customs as a systematic body of knowledge, ठीक है, and to be able to show the interconnection between these various branches of law, procedures and principles, जो आपको source Of Law के अंदर समझने को मिल रहा है। The introduction of law is the very foundation of acquaint students with the law and its terminologies, which will enable them to have a better understanding while dealing with statutes, but primarily it includes the student into realm of questions concerning law so that he is able to live beyond their perplexity of complexity and is driven to seek out the answer for himself. आप समझ रहे हो, ठीक है, कि आंसर फॉर हिमसेल्फ क्यों? वही अर्जुन जैसे श्री कृष्णा ने बार बार अर्जुन को बोला जा रहा था कि भाई अपने आप को पूछो, ठीक है, सही गलत का जवाब मिल जाएगा। तो एग्जैक्टली इसी तरह से हम लोग भी आज लॉ को डेफिनेशन वाइज जानेंगे और इसलिए मैंने थोड़ा पहले ही महाभारत बता दिया आपको ताकि आपको समझने में सुविधा हो कि ये जस्टिस अनजस्टिस का खेल क्या है। तो देखो यहाँ पर, तो nature and meaning of law, इसमें डेफिनेशन समझने के लिए हमें कुछ चीजें समझना पड़ेगा, ठीक है। The nature and the meaning of law has been described by various jurist, ठीक है, मतलब ये मॉडर्न डे में लास्ट 200-300 इयर्स में, specially British era and during like, uh, nineteen century and twenty century, जो भी आज यहाँ पर बातें होंगे maximum nineteen century and twenty century, that means 1900 के टाइम पे, 1800 के टाइम पे, ठीक है, क्या क्या बात हुआ है लॉ के बारे में, जो ज्यादातर केस में चर्चा होगा। और कभी-कभी हम लोग थोड़ा मोहम्मडियन लॉ, that is, अ, आपका हजरत मोहम्मद जी का बना हुआ जो नियम है जो मुसलमान फॉलो करते हैं, हिंदूज का जो पुराने जमाने का स्मृतिज का जो रूल्स रेगुलेशंस है, ठीक है, वो भी कभी-कभी चर्चा करेंगे, ठीक है। उसके साथ साथ मेनली जो चर्चा होगा वो थोड़ा मॉडर्न डे में लास्ट 100 इयर्स, वन टू हंड्रेड इयर्स में डिफरेंट, आ, जूरिस्ट या डिफरेंट, आ, लॉ मेकर्स ने क्या डेफिनेशन दिया लॉ के बारे में, जो आज आपको मैं बताऊंगा। However, there is no unanimity of opinion regarding the true nature or meaning of law. The reason of lack of unanimity on this subject is that, मतलब ये जो लॉ के बारे में ना सबका अलग-अलग राय है। Subject has been viewed and dealt with by different jurists at different times. Law के बारे में जो अलग-अलग नियम या मत सामने आएगा, इसका मेन रीजन है क्योंकि ये अलग-अलग समय पे दिया गया है, कोई एक पर्टिकुलर टाइम पे नहीं। कोई अगर, अ, 2000 में बता रहे हैं तो कोई 1930s में बता रहे हैं, तो कोई 1830s में बता रहे हैं, तो कोई 1730s में बता रहे हैं। तो डिफरेंट समय में ना सोसाइटी डिफरेंट था, लोगों का कल्चर डिफरेंट था, तो लॉ भी डिफरेंट टाइम में डिफरेंट रहा है, ठीक है। And from different point of view, that is to say from the point of view of nature, source, function and purpose of law. तो हर सिचुएशंस में लॉ का पर्पस भी अलग हुआ करता था। To meet the needs some given period, period of legal development, तो उस जमाने का बात अलग होता था। Therefore it is not practicable to give a precise and definite meaning of to law which may hold good for all times to come, ठीक है। मतलब जो आज से 150 साल पहले जरूरी था, जो, जो नियम चलता था, आज भी वो रूल चलना चाहिए, ऐसा कोई बात नहीं है। लेकिन हाँ, हो सकता है कि आज से 5000 साल पुराना कोई बात था वो आज भी उतना ही प्रैक्टिकेबल है, ये भी हो सकता है, ठीक है। सो नॉट नेसेसरी कि पुराने में जो पुराने जमाने में हो गया है वो आज एप्लीकेबल नहीं होगा, ऐसा कोई बात नहीं है। लेकिन जरूरी नहीं कि उस जमाने से चले आ रहे तो आज भी उतना ही वैलिड माना जाएगा, it's not like that. However, it is desirable to refer to some of the definition given by different jurists so as to clarify and amplify the term law.
The various definition of law propounded by the legal theorist serve to emphasize the different facts, facets of law and build up complete and rounded picture of the concept of law. तो चलो देखते हैं एक कंप्लीट पिक्चर क्या देखने को मिलता है। Here and after we shall refer this some representative definition of discuss them. कुछ representative definitions है for the purpose of the clarity and better understanding of the nature and meaning of law. We may classify various definition into five broad classes. तो लॉ को पांच ब्रॉड क्लासेस में डिफरेंट किया जा डिफरेंस किया जा रहा है सर, ठीक है। पांच ब्रॉड क्लासेस में लॉ को बोला जा रहा है। सबसे पहले तो नेचुरल, नेचुरल स्कूल, ठीक है, मैं आपको बताता हूँ व्हाट इज नेचुरल स्कूल। फिर आता है सर पॉजिटिव स्कूल, ठीक है, फिर आता है हिस्टोरिकल अप्रोच, फिर आता है सोशियोलॉजिकल मैटर, एंड फिर आता है रियलिस्टिक मैटर। तो हमें सभी चीजों के बारे में बातचीत करना चाहिए कि लॉ का डेफिनेशंस का अलग-अलग perspective, natural, positive, positivistic, historic, historical, sociological, realistic. Sir आप लोगों को पॉइंट समझ में आ रहा है ना, हम लोग क्या पढ़ने जा रहे हैं और क्या सीखने वाले हैं? हेलो, क्या रे?
হ্যাঁ স্যার।
हाँ सर, ओके सर। तथा रोशनी, प्रियाक्षी, বোঝা যাচ্ছে ना कि हम लोग क्या पढ़ने जा रहे हैं या क्या क्या समझने वाले हैं?
হ্যাঁ স্যার।
ओके सर, ठीक है, तो आगे बढ़ते हैं सर, नेचुरल स्कूल की तरफ बढ़ते हैं कि नेचुरल स्कूल लॉ के बारे में क्या बोला है। सर नेचुरल स्कूल लॉ के बारे में बात यह कर रहा है कि natural school, nature, natural law says that certain rights are inherent by virtue of human nature. It's a very interesting point, मुझे तो बहुत गजब लगा ये पॉइंट कि कुछ चीजें सर ह्यूमन नेचर के हिसाब से बना हुआ है, ठीक है, जबरदस्ती नहीं बना सकते। ह्यूमन नेचर ना एक होता है सर, जैसे जानवर का एक नेचर होता है ना, जैसे अगर आपके घर में अगर कुत्ता है, ठीक है, डॉगी है, ठीक है, अगर आपके घर में एक खरगोश ही आए, लाइक क्या बोलते हैं खरगोश को, रैबिट या बन्नी जो भी बोलते हो आप, ठीक है, आपके घर में अगर गाय है मतलब काऊ, ठीक है, चाहे वो फॉरेन काऊ हो या इंडियन काऊ, आजकल तो इंडिया में फॉरेन काऊ भी होता है ना, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, जर्सी गाय बोलते हैं, ठीक है, तो गाय तो गाय है ना sir, I hope you understand, मतलब गाय का ना एक अपना नेचर होता है, ठीक है, ह्यूमन बीइंग चाहे वो अमेरिकन ह्यूमन बीइंग हो या फिर इंडियन ह्यूमन बीइंग, उसका भी एक अपना नेचर होगा, क्या बोलते हो? अरे नेचर तो होगा ना, एक ऑलमोस्ट ह्यूमन बीइंग का नेचर तो ह्यूमन बीइंग की तरह होना चाहिए, चाहे वो अमेरिका का ह्यूमन बीइंग हो या फिर इंडियन ह्यूमन बीइंग हो या अफ्रीकन हो या रशियन हो या अंटार्कटिका का हो, कहीं का भी हो, ह्यूमन बीइंग मतलब ह्यूमन बीइंग। तो natural law says that certain rights are inherent, कुछ चीजें इनहेरेंटली आता है, ठीक है, जेनेटिक टाइप में जो ह्यूमन नेचर के अंदर है, and can be understood universally through human reason. आप हर चीज को मतलब ह्यूमन बीइंग की तरफ से सोच के समझ सकते हो, ठीक है, कि which is good for human being and which is not good for human being. It's a very simple concept, ठीक है, नेचुरल कॉन्सेप्ट, ठीक है। पुराने जमाने में, मतलब बहुत पुराने जमाने में जब कोई, अ, मतलब हम लोग बेसिकली जस्ट, अ, जानवर के जम-, जैसे ही थे, जंगल में रहते थे, है ना, एकदम वेरी प्रिमिटिव वे में जब इंसान दुनिया में बस आया था, तो I think on that time natural school he follow हुआ करता था, मे बी, ठीक है। Under this school fall most of the ancient definition given by Roman. तो यहाँ पर हमें कुछ रोमन डेफिनेशन देखने को मिलेगा जो एक्चुअली, हमारे यहाँ पर इस लॉ में ज़्यादातर आपको रोमन और मतलब लैटिन, रोमन मतलब क्या, लैटिन, तो बेसिकली इटली ग्रीस का बहुत सारा पॉइंट यहाँ पर है, बिकॉज लास्ट 500,000 इयर्स में ये ब्रिटिशर्स या फिर यूरोपियन नेशंस ज़्यादातर केस में इटली रोमन का लॉ को ही फॉलो करके पूरा का पूरा यूरोप में उसको फैलाया है। और हमारे देश में यूरोप का कॉलोनी हुआ करता था लास्ट 100 इयर्स में, 200 इयर्स में, तो हमें भी इन्हीं का फॉलो करना पड़ता है। बट हमारा नियम और भी पुराने हैं जिसके बारे में मैंने आपको प्रीवियस लेक्चर्स में बताया है, ठीक है। इवन आपके इंस्टीट्यूट की मैट में अंदर भी आपको हमारे लॉ के बारे में थोड़ा बहुत बात किया है। मुझे तो लगता है सर ज़्यादा बात करना चाहिए था, बट ये लोग तो थोड़ा ही किया है। अब क्या करें ना, वो यूरोपियन एजुकेशन सिस्टम अभी भी जो चल रहा है हमारे देश में, ठीक है। तो अंडर दिस स्कूल जो मुझे पसंद नहीं है, मेरे हिसाब से कंट्री को अपने हिसाब से आप बहुत अच्छे चला सकते हो, ये मेरा पर्सनल राय है। बट ऑब्वियसली जो सिलेबस में है और जो कॉन्सेप्ट अभी भी प्रिवेलिंग है हमारे समाज में, वो तो पढ़ना ही पड़ेगा सर, मेरे समझने से क्या होगा। ओके, तो under this school fall most of the ancient definition given by Roman and other ancient jurist, ठीक है। अल्पाइन डिफाइंस लॉ, ठीक है, एक फेमस जूरिस्ट है अल्पाइन, उसने डिफाइन किया as the art of science. Law क्या है? Law is the art of science. Sir याद रखिएगा, बिकॉज कई बार एग्जाम सिचुएशन में से पूछ सकता है कि भाई कोई डेफिनेशन देके आपको पूछ सकता है कि भाई ये कौन बताया, या फिर आपको किसी का डेफिनेशन यूज करके कोई कंप्लीट क्वेश्चंस लिखना है, ठीक है। ये कैसा कैसा सवाल इस चैप्टर से आ सकते हैं जो मैं आपके साथ लेटर स्टेज में चर्चा कर लूंगा, ठीक है। बट उससे पहले you have to understand source of law, ठीक है। तो Alpine define law as the art of science. Alpine ने क्या बताया सर? लॉ को एक आर्ट ऑफ साइंस बताया। What is equitable and good, क्या समानता रखता है और क्या अच्छा है। इक्विटेबल का मतलब क्या? सबके लिए समान, सबके लिए बराबर। जैसे कि आप लोगों को मुझे याद है, आप लोगों को मैं पूछा था कि आप लोग लॉ के बारे में क्या समझते हो या क्या सोचते हो, तो आप लोगों ने एक बहुत अच्छा बोला था कि लॉ ऐसा होना चाहिए जो सबके लिए बराबर हो। तो वही बात देखो यहाँ पर भी बोला, द आर्ट ऑफ साइंस, एक ऐसा विज्ञान, एक ऐसा विज्ञान, एक ऐसा कला जो सभी को एक अच्छा और इक्विटेबल सिचुएशंस में रखता है, किसी के साथ भेदभाव नहीं करता, किसी के साथ भेदभाव नहीं करता, या फिर कोई अपना रूल्स अलग बनाएगा, कोई दूसरे का रूल्स अलग बनाएगा, ऐसा नहीं होना चाहिए। सब एक इक्विटेबल कॉन्सेप्ट में चलेगा, तभी वो लॉ कहलाएगा, ठीक है। तो ये अल्पाइन का कहना है। Cicero said that law is the highest reason implanted in nature, ठीक है। नेचर के अंदर सबसे बड़ा अगर कोई चीज इंप्लांटेड किया गया है तो वो लॉ है, ठीक है। ये सिसेरो का मानना है। जस्टिनियन डाइजेस्ट ने बताया law as the standard of what is just and unjust, ठीक है। ये एक ऐसा स्टैंडर्ड है जो जस्ट और अनजस्ट में बात करता है। वेरी इंटरेस्टिंग कॉन्सेप्ट, न्याय क्या है और अन्याय क्या है, जो मैं आपको महाभारत का बात कर रहा था, ठीक है। और महाभारत में भी ये बात देखो, इक्विटेबल एंड गुड, हाँ, महाभारत तो ये कभी नहीं बताया, श्री कृष्ण जब गीता में बता रहे या फिर महाभारत के अंदर जब अर्जुन को शिक्षा दे रहे, अगर कभी वो अर्जुन और कृष्ण का जो बातचरिता है, जो भी मतलब उनके बीच में जो अलाप होता है, या फिर जो पूछते अर्जुन कृष्णा को कि कृष्णा को अर्जुन बोलते थे सारथी, ठीक है, सारथी नहीं सॉरी क्या बोलते थे, पार्थ, पार्थ मतलब दोस्त, ठीक है, पार्थ मुझे रास्ता दिखाओ, मुझे समझ में नहीं आ रहा है। तो वो बेसिकली कृष्णा को, कृष्ण जब उसको समझाता था तो अर्जुन बोलता था कि भाई क्या हम सबको मार दे, खत्म कर दे, मेरे पास पावर है तो क्या सबको खत्म कर दे। या फिर इवन कर्ण बहुत बड़ा वीर था, कृष्ण ने कर्ण को भी हराने के लिए साजिश बनाया, ठीक है, क्यों? बिकॉज कर्ण गलत साइड में थे, कर्ण इक्विटेबिलिटी को खत्म कर रहा था, ये कर्ण का सबसे बड़ा दोष था। आप अन्याय का साथ नहीं दे सकते। दुर्योधन जैसा, मतलब क्या बोले सर आपको, आप लोग जानते हो दुर्योधन का कैरेक्टर क्या है, दुर्योधन क्या सोचता है। दुर्योधन जैसे कैरेक्टर का नाश होना चाहिए और कर्ण उसका दोस्त नहीं बन सकता। आप भले ही कितने ही अच्छे क्यों ना हो, लेकिन आप अगर गलत का साथ देते हो वो, वो कभी भी इक्विटेबल नहीं होता। दैट इज द पॉइंट. इसीलिए मैं आपको स्टार्टिंग में महाभारत के बारे में थोड़ा बात किया, और अगर आपको महाभारत का नॉलेज है, मैं आपको गारंटी देता हूँ ईच एंड एवरीथिंग आपको समझ में आएगा, ठीक है। सिसरो का कहना है, मतलब ऐसे भी समझ में आएगा, बट महाभारत का हेल्प लेने से ये मेरा पर्सनल मानना है कि ईच एंड एवरीथिंग आप इमेजिन कर सकते हो। सिसेरो का जो कहना है, the highest reason implemented in nature, yes, नियम तो होना चाहिए, नियम तो होना चाहिए, बिकॉज अगर लॉ नहीं रहेगा तो समाज बिखर जाएगा, समाज बिखर जाएगा। इसीलिए लॉ रहना बहुत जरूरी है। दैट इज वाई सिसेरो का कहना है law is the highest reason implanted in nature, ठीक है। एंड जस्टिनियन डाइजेस्ट का मानना है कि दिस इज अ स्टैंडर्ड, ठीक है, ऑफ जस्ट एंड अनजस्ट, ठीक है, न्याय क्या है और अन्याय क्या है, इसका एक स्टैंडर्ड होना चाहिए, ठीक है। जैसे गोल्ड स्टैंडर्ड होता है ना, गोल्ड स्टैंडर्ड क्या, लाइक सोना का स्टैंडर्ड रेट कलकत्ता मार्केट या दिल्ली मार्केट में क्या चल रहा है, उसकी बेसिस में सोना वाला बिजनेसमैन जो है वो सोना का बिजनेस करता है। ऐसे स्टैंडर्ड बहुत सारी चीजों को होता है, आईएसओ सर्टिफिकेशन, इंटरनेशनल स्टैंडर्डाइजेशन ऑफ ऑर्गेनाइजेशंस का, मतलब स्टैंडर्डाइजेशन होता है। तो ये जस्ट एंड अनजस्ट का स्टैंडर्ड है क्या, लॉ, ठीक है। In all this definition propounded by Romans, ठीक है, रोमन्स ने, मतलब रोमन मतलब आप समझ रहे हो ना, रोमांस मतलब जो रोम का लोग है, इटली का लोग है, जो उस जमाने का जूरिस्ट हुआ करता था, इन लोगों ने क्या बताने का कोशिश कर रहा है, justice is the main and guiding element of law. Justice is the main and guiding element of law. Justice he law का सबसे बड़ा गाइडिंग एलिमेंट है। ये रोमन कब बता रहा है? ये रोमन बता रहा है थाउजेंड क्रिस्टाब में, ठीक है, जीसस क्राइस्ट के बाद के जमाने में स्पेशली, ठीक है। आई होप यू अंडरस्टैंड. महाभारत तो ये बात आज से सात हजार, आठ हजार साल, पांच हजार साल पहले बोल दिया। हाँ, न्याय प्रतिष्ठा करना ही समाज का सबसे बड़ा चैलेंज होता है, हमेशा, ऑलवेज, है ना। तभी देखो justice is the main and guiding element of law, तभी तो मैं महाभारत का नाम लिया। आप शायद बार बार सोचोगे सर बार बार महाभारत महाभारत क्यों चिल्ला रहे हो, सर क्या करें, एक बहुत बड़ा फेमस बात है, बोलते हैं कि जो कुछ भी है इस भू भारत में वो हर चीज है महाभारत में।
वेरी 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 फेमस एक फ्रेज है सर, ठीक है, कि जा किचु आछे ई भू भारत है, मतलब इस दुनिया में और भारत में जो कुछ भी है वो हर चीज महाभारत में है। क्या बात करते हो सर? सर प्रूफ दिखाने के लिए बहुत कुछ है। कभी कभी अगर आप लोग मेरे, मेरे को पूछोगे ना, हर चीज का प्रूफ आपको देंगे मैं बैठे बैठे। महाभारत का एक एक पन्ना के अंदर आपको पूरा दुनिया का नॉलेज मिलेगा, जो भी पूरा वर्ल्ड वाइड हो रहा है। जैसे अगर आज अगर आप रशिया और यूक्रेन के अंदर जो हो रहा है देख रहे हो, रशिया के साथ अमेरिका का जो दुश्मनी देख रहे हो, ठीक है, इंडिया के साथ पाकिस्तान का जो प्रॉब्लम देख रहे हो, ठीक है, हर तरह का problem, each and every problem का सोल्यूशन महाभारत के अंदर है। सर क्या बात करते हो सर, गारंटी दे रहा हूँ आपको। एंड अच्छा देखो, बोलते बोलते आ गया sir. Ancient Hindu view was that law is command of God. ये कहा जा रहा है कि हमारे पुराने जमाने में जो एंशिएंट हिंदू व्यू हुआ करता था वो ऐसा था कि कमांड ऑफ गॉड मतलब भगवान का बोला हुआ मतलब आदेश है, हमें पालन करना चाहिए, and not any political sovereign. Sir try to understand, ये चीज पुराने जमाने में हुआ करता था। अब कोई बोलेगा कि मैं गॉड का क्या नियम होता है, हमें गॉड वगैरह समझ नहीं आता, ठीक है, किसी का मानना ऐसा हो सकता है कि हमें गॉड समझ नहीं आता, बट लॉ, लेकिन पुराने जमाने से लेके आज तक ये गॉड वाला कॉन्सेप्ट चलता है। अब कोई इसका बिलीवर हो सकता है, कोई इसका बिलीवर ना भी हो सकता है, but there is a big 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 point, मैं आपको समझाता हूँ, ठीक है, कि गॉड का बना हुआ क्या कॉन्सेप्ट है। अब गॉड कौन है, किसी ने देखा कि नहीं देखा, भगवान कौन है, किसी ने देखा कि नहीं देखा, ठीक है, we don't know, हमें किसी को नहीं पता, ठीक है, कौन है ये गॉड। लेकिन गॉड का लिखा हुआ कुछ बानी या फिर कुछ, कुछ नहीं, बहुत सारा कॉन्सेप्ट सोसाइटी के अंदर क्या है, प्रथा बन गया है कि भाई कृष्ण भगवान ने ये बोला था, शिव भगवान ने वो बोला था, हाँ, इस तरह का एक कल्चर, एक कस्टम्स सोसाइटी के अंदर बना हुआ है। कहाँ से आया फिर इतना सारा बात? हवा से उड़ के आ गया क्या? हाँ, कश्मीर से लेके कन्याकुमारी तक, पाकिस्तान, पाकिस्तान तो आज पाकिस्तान है, <laughs> बट उधर अगर आप एकदम अफगानिस्तान बॉर्डर से लेके म्यांमार बॉर्डर तक, ये पूरा भारत देश के अंदर कुछ लोग एक ही तरह का बात करता है। इसका मतलब क्या है? अरे कुछ तो बात है जो कॉमन है, कस्टम्स है, जो आज भी चलता है, आज भी चलता है। सो, इसको लेके काफी कोर्ट में केसेस वगैरह भी होता है, ठीक है। तो that's a different concept. But ancient Hindu view was that law is command of God and not of any political sovereign. Sir I hope you understand what is the meaning of political sovereign. Sir political sovereign मतलब ये पार्टी आ तो सर आते जाते रहेंगे, हाँ, मतलब आज ये पॉलिटिकल पार्टी है, जैसे कि आज हमारे देश में बीजेपी है, बीजेपी अपने हिसाब से नियम कानून बनाना चाहता है। कल उससे पहले कांग्रेस हुआ करता था, वो अपने हिसाब से नियम कानून बनाना चाहता था, ठीक है। फिर कांग्रेस के बाद बीजेपी के बाद फिर कोई और आएगा, पचास साल बाद कोई दूसरा पार्टी भी आ सकता है हमारे देश को चलाने के लिए, वो अपना कुछ नियम बनाएगा। जैसे आप लोग अगर जर्मन के बारे में जानते हो सर, जर्मन में आप लोग हिटलर के बारे में जानते हो? हेलो, आप लोग हिटलर के बारे में जानते हो सर? सर कैसा शासक थे हिटलर?
बोलो ना, हिटलर किस तरह का शासक हुआ करता था? क्या आप लोगों को क्या नॉलेज है उनके बारे में? कैसे देश चलाते थे वो? जो भी जानते हो बोलो ना। एक कॉमन पॉइंट में आई थिंक आप लोग एक जगह में आके पहुंचोगे हिटलर के बारे में। वो क्या है हिटलर पंथी का मतलब क्या होता है? एक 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 फ्रेज बन गया हिटलर पंथी, हाँ, एक वर्ड्स बन गया कि भाई हिटलर गिरी मत कर। क्यों बोलते हैं लोग ऐसे? बिकॉज हिटलर का मानना था कि भगवान वगैरह कुछ नहीं होता, ठीक है, या फिर जो कुछ भी है मतलब दुनिया में है मैं ही हूँ, मैं जैसे बोलूँगा वैसे ही चलना पड़ेगा, है ना। इसको, इसको बोलते बेसिकली मतलब क्या बोलेंगे इसको, मतलब इसका एक बहुत ही अच्छा एक नाम है मैनेजमेंट में, हिपोक्रेसी तो नहीं बोल सकते, बट इट्स लाइक कि मैं ही मैं हूँ, जस्ट पूरा पावर अपने हाथ में, पूरा पावर अपने हाथ में लेके सोसाइटी को अपने तरह क्या करना, कंट्रोल करना। किसी को रख, किसी को मारना है तो मार देता है। हाँ, कितना लोगों को मारा सर, मैं आपको बोल नहीं सकता, अभी मैं हिटलर के बारे में तो डिस्कस करने नहीं बैठूंगा। सिमिलरली एक ऐसे थे इटाली का उस टाइम, उसी जमाने में, हिटलर के जमाने में, मुसोलिनी अनदर था, बहुत ही खतरनाक थे ये लोग, ठीक है। इसको किसी को मारने में भी दो बार सोचने की जरूरत नहीं पड़ता था, जिस, जिसको जो इसके बाद इसके साथ मैचअप करके नहीं चल पाएगा उसको मार देगा, इस तरह का कॉन्सेप्ट में ये हिटलर वगैरह लोग थे, ठीक है। तो ये लोग क्या सोचता था, ये लोग सोवरेन पॉलिटिकल थे, है ना, ये पूरा का पूरा कॉन्सेप्ट को अपना बना लेता था। अब ये जैसे रूल बनाएगा ऐसा चलना पड़ेगा। तो ये प्रॉब्लम था, है, आज भी है पॉलिटिकल सोवरेन में। लेकिन अगर आप भगवान पे विश्वास रखते हो और इक्वलिटी पे विश्वास रखते हो तो ये कहीं ना कहीं, ठीक है, कमेंट ऑफ गॉड वगैरह, हाँ, इसको लेके भी विवाद हो सकता है, इसको लेके भी डिबेट हो सकता है, बट कमेंट ऑफ गॉड में ना इक्वलिटी कहीं ना कहीं दिखता है, ठीक है। जो मैं जितना रीड करता हूँ उसमें मुझे लगता है, हाँ थोड़ा बहुत उसमें भी चेंजेस कभी-कभी लगना चाहिए कि भाई ये चेंज हो जाना चाहिए, बट इसमें भी बवाल हो जाएगा, भाई कौन, तुम कौन होते हो बोलने के लिए, इट्स लाइक दैट, ठीक है। तो इसीलिए तो आजकल गॉड का जो लॉ है, ठीक है, उसको हम लोग क्या कर रहे हैं सर, उसको हम लोग कस्टम में चेंज कर रहे हैं। ऐसे गॉड का लॉ भी सर क्या है ना, उस जमाने का कस्टम हुआ करता था। आज से 5000 इयर्स बैक जो लोग इस दुनिया में थे, उसे ही, उसी का जो लोग उसी में अच्छा अच्छा कारनामा किया, हम लोग उसी को गॉड बना दिए। जैसे अगर आज आपके, आज के डेट में देखो ना, जैसे रामकृष्ण परमहंस, ठीक है, दक्षिणेश्वर काली भगवान का जो पुजारी हुआ करते थे, स्वामी विवेकानंद, ठीक है, ये लोग तो बहुत पुराने जमाने में नहीं थे, ये लोग तो हाल फिलहाल में 100-200 साल में ही कुछ ना कुछ करके गया है, बट इनको भगवान का दर्जा दे दिए ना। तो एग्जैक्टली इट्स लाइक दैट कि आज से 5000 इयर्स बैक कुछ लोग थे सोसाइटी में जो समाज के अच्छे के लिए काम करते थे, तो उसको हम लोग क्या सोचते थे, बाद में सोचने लग गया कि भाई ठीक है, तो फिर देखा नहीं, समझा नहीं, सुना नहीं, तो फिर गॉड ही होंगे। तो इट्स लाइक दैट कि इस तरह से मेरे हिसाब से तो गॉड इसी तरह से कुछ ना कुछ बोल के गया, नहीं तो ये सब प्रमाण दुनिया में कैसे आएगा।
तो जो भी हो, तो ancient Hindu law view that law is command of God and not for any political sovereign, not of any political sovereign. मतलब कोई पॉलिटिकल पार्टीज का सत्ता आके वो अपने हिसाब से हिटलर पंथीगिरी करेगा, it's not like that. Everybody including the ruler is bound to obey it. मतलब आप समझ रहे हो, मतलब हिटलर को भी डरना चाहिए भगवान से, हिटलर को भी डरना चाहिए गॉड से कि भाई कोई है जिस पूरा दुनिया को चलाते हैं, आप उसके बाहर नहीं हो। ये हिटलर अगर समझ लेता ना तो सुसाइड नहीं करना पड़ता। क्या बोलते हो सर? हाँ, अरे जानते हो ना हिटलर बस लास्ट में सुसाइड किया था, रशिया अटैक किया था उस पर और रशिया ने जर्मन को हराया भी था, ठीक है। वो उसका एक अलग कहानी है सेकेंड वर्ल्ड वॉर के टाइम पे। बट हिटलर को इतना अहंकारी जिसने पूरा दुनिया को अपने पैरों तले दबा के रखने का कोशिश कर रहा था, हिटलर भी लास्ट में अपने आप को सुसाइड करवाया। उसका एक अलग ही कहानी है, मैं बाद में कभी आपके साथ बात करूँगा, ठीक है। तो हिटलर को भी सोचना चाहिए कि हो सकता, मतलब आप खुद को ही सबसे पावरफुल या सबसे महान नहीं सोच सकते, ठीक है। कहीं ना कहीं आपको भी भगवान का रूल को ओबे करना चाहिए, ठीक है। तो ऐसा पुराना सोच था, ठीक है। Thus the law is a part of dharma. तो फिर हिंदू स्क्रिप्चर्स क्या कहते हैं sir? Law is a part of dharma. तो what is dharma sir? Dharma और कुछ नहीं, dharma is a compassion. Compassion समझते हो? करुणा, करुणा समझते हो सर? मतलब हर चीज के प्रति एक करुणा होना चाहिए, जो धर्म का आधार होता है। सर एक्चुअली धर्म का मतलब हिंदू मुस्लिम नहीं, धर्म का मतलब हिंदू मुस्लिम क्रिश्चियन नहीं हो सकता है। क्रिश्चियन कोई धर्म हो सकता है, इस्लाम कोई धर्म हो सकता है, but according to Hindu dharma, dharma का मतलब होता है करुणा। और करुणा मतलब वही जो विवेकानंद का बड़ा फेमस लाइन है। क्या लाइन है सर? बड़ा फेमस लाइन है, बोलो, आप लोग जानते हो। বহু রূপে সম্মুখে, জানিস তো এটা? বহু রূপে সম্মুখে তোমা ছাড়ি কোথা খুঁজিছ ঈশ্বর, জীবে প্রেম করে যেই জন সেই জন সেবিছে ঈশ্বর। मतलब what is the concept of, मतलब भगवान के प्रति सेवा क्या होता है? जो प्राणी को प्यार करते हैं, जो इंसान इंसान को प्यार करते हैं, वही भगवान के प्रति प्रेम है। तो that is the concept of dharma, that is the original Hinduism, ठीक है। सो करुणा, अब ऐसे सोच विचार तो आजकल है नहीं, <laughs> ठीक है, ऐसे सोच विचार तो आजकल है नहीं, लेकिन करुणा होगा तभी ना आप जस्टिस कर पाओगे। आपको शायद ऐसा लग रहा है कि ये लॉ का क्लास नहीं, कुछ मतलब वचन क्या बोलते हैं उसको, <laughs> प्रवचन का कोई चल रहा है, जैसे आस्था टीवी वगैरह होता है, शायद आप लोग ऐसे फील कर रहे हो। बट सीरियसली सर, मैं तो जस्टिस समझाने का बात कर रहा हूँ। आप मुझे एक चीज बताओगे सर, अगर करुणा नहीं होगा तो जस्टिस कैसे करोगे? करुणा का मतलब क्या? जिसके साथ अन्याय हो रहा है उसको न्याय दिलवाना, है ना, और जो न्याय के साथ में है उसका अच्छा करना, तभी तो होगा जस्टिस। तो बड़ा सिंपल है, करुणा रहेगा तो जस्टिस मिलेगा, अगर करुणा ही नहीं रहेगा, करुणा मतलब कंपैशन, ठीक है, कंपैशन नहीं रहेगा तो फिर जस्टिस कहाँ से मिलेगा? तब तो सब क्रूरता हो जाएगा, लोगों के साथ अन्याय हो जाएगा, मार पीट दंगा दाढ़ी यही चलेगा। क्या बोलते हो सर? यही है ना पॉइंट ऑफ व्यू?
আরে তোরা বুঝতে পারছিস কি পারছিস না? Hindu concept of law, the law is part of dharma, कुछ समझ में आ रहा है? ठीक है, the idea of justice is always present in Hindu concept of law. Exactly sir, बहुत प्राचीन कॉन्सेप्ट है, आज भी हमारे समाज में है, ठीक है। लेकिन क्या है ना, वो बाद में भारत के ऊपर बहुत सारे अलग-अलग लोग आ गया है ना, कभी ब्रिटिश आ गए, कभी मुगल आ गए, तो फिर क्या है ना, भारत का ओरिजिनलिटी खो गया, ठीक है। तो अभी हम लोग हिंदू लॉ बोल नहीं सकते <laughs> ऐसे बोलने से ऐसा लगेगा कि हम लोग हिंदू राष्ट्र बना रहे हैं, ठीक है। हम अपने लॉ के बारे में खुल के बात कर नहीं सकते, क्यों? ऐसा करने से हमारे देश का जो क्या बोले सर, सो कॉल्ड सेकुलरिज्म खत्म हो जाएगा, ठीक है। मतलब बाकी धर्म का लोग अपने हिसाब से बोल सकता है कि हम अपने धर्म पालन करेंगे, बट हिंदू ये नहीं बोल सकता कि हम हिंदू धर्म पालन करेंगे। क्यों? ऐसा बोलने से सेकुलरिज्म पे आघात लगता है। मतलब ऐसे एक कॉन्सेप्ट बन गया है ना सर, वो इसीलिए मैं बोला आपको, ठीक है। लेकिन अपना चीज को बोलने में क्या प्रॉब्लम है, ठीक है। <laughs> तो ये कुछ प्रॉब्लम है, इसीलिए आजकल हम लोग हिंदू लॉ हिंदू लॉ नहीं बोल पाते, ठीक है। सभी कोई क्या बोलते हैं, कॉन्स्टिट्यूशन फॉलो करो। यस, हम लोग पढ़ेंगे नेक्स्ट चैप्टर में कॉन्स्टिट्यूशन फॉलो करना, ठीक है। लेकिन क्या है ना, कॉन्स्टिट्यूशन तो फॉलो करेंगे, बट ये सिस्टम जो जस्टिस का बात है, ये जस्टिस तो सर हमारे प्राचीन इंडियन कल्चर के अंदर एकदम कूट कूट के भरा था, कूट कूट के। लेकिन वही बात है ना सर, सिचुएशन समय बहुत सारी चीज बदल देता है। मुझे कभी-कभी खराब लगता है और कुछ नहीं, ठीक है। खराब ये लगता है कि ठीक है, हो सकता है कि समय निकल गया, बहुत सारा चीज हुआ है, पर आज नहीं तो कल सच्चाई तो बाहर निकल के आएगा ना। झूठ के सहारे कितना दिन जिएंगे सर? हाँ, झूठ, झूठ समझते हो? झूठ ये होता है कि कल कोई आपके घर में घुसता है, आपके घर में घुस के आपको बदल देता है, आपका सोच को बदल देता है, और आप उसी झूठ को सहारा बना के जिंदगी भर चलते हो। कभी आप ढूंढने का कोशिश भी नहीं करते हो कि आप कौन हो, आप कहां से आए हो, आपके पूर्वज कौन है, क्या करते थे वो। If you, अगर आप इसे भुलाने का कोशिश करते हो, जो कोशिश किया गया है पूरा का पूरा, ठीक है, हम लोग भूल गए, बांग्लादेश के लोग भूल गए, पाकिस्तान के लोग भूल गए। यही प्रॉब्लम है कि ये लोग कौन है, ये भूल गए ये लोग। और उसके चक्कर में क्या है, ये सारा का सारा मारपीट इसी का तो चक्कर है, इसी का तो नतीजा है। अब भुलाने में कौन हेल्प किया? सबसे बड़ा तो दोषी मैं यूरोपियंस को मानता हूँ, ठीक है, कि ये लोग सबसे सबसे बड़ा कॉन्स्पिरेसी रचा कि हम लोग जितना भूलेंगे ये लोग उतना ज्यादा हमारे ऊपर राज कर पाएंगे। क्यों? हम अपने सच्चाई से जितना दूर जाएंगे तुम हमारे ऊपर उतना ही जोर से राज कर पाओगे ना सर, सोच के देखना कभी, ठीक है। हम अगर जितना मूर्ख रहेंगे, जितना इलिटरेट रहेंगे, है ना, नॉलेज कम रखेंगे अपनी चीजों के बारे में, हम भूलेंगे तो आप हमारे ऊपर क्या करोगे? तभी तो 200 साल, 300 साल, 400 साल राज करके चला गया, ठीक है। ओके, ठीक है, थोड़ा सा भावुक हो जाता हूँ।
सलमोंड का कहना क्या है, देखो फेमस जूरिस्ट है सर, इनके बारे में बहुत पढ़ा जाता है। Salmond, the prominent modern natural law thinker, defines law as the body of principles recognized and applied by the state in the administration of justice. ठीक है, तो सलमोंड का क्या कहना है, again the prominent modern natural law thinker, New Zealand के बड़ा फेमस जूरिस्ट है सर सलमोंड, ठीक है, इनका कहना है law as the body of principles recognized and applied by the state in the administration of justice. Again न्याय प्रतिष्ठा बार बार वही हो रहा है, वही हस्तिनापुर की कहानी बार बार घूम फिर के आएगा, ठीक है, एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ जस्टिस, ठीक है। In other words the law consist of rules. Law क्या है, कुछ रूल्स का एक ओवरऑल कॉन्सेप्ट है, recognized and acted upon the court of justice. It may be noted that there are two main factors of definition. First, to understand law, one should know its purpose. Law को समझने के लिए उसका पर्पस को समझना जरूरी है। Second, in order to ascertain the true nature of law, one should go to the court and not to the legislature. अगर लॉ का सही रूप देखना है तो आपको कोर्ट में जाना चाहिए, लेजिस्लेचर में नहीं। मतलब क्या नियम लिखा हुआ है उससे भी बड़ा चीज कोर्ट में होता है, उससे भी बड़ा बात कोर्ट में होता है, ठीक है। कोर्ट क्या है, जहां पर पूरा का-, कार्रवाई होता है सर, आप, आप लोग जानते हो कोर्ट क्या होता है, इसे आगे मैं बात करूंगा, हमारे सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट के बारे में बात करूंगा, स-, सब डिविजनल कोर्ट, ठीक है, जो हाई कोर्ट के अंडर में चलता है, दैट वो सब भी पढ़ना पड़ेगा, कॉन्स्टिट्यूशन चैप्टर के अंदर भी पढ़ेंगे, ठीक है। तो वो तो है, वो तो अपने जगह में है ही सर। तो one should go to the court and not to the legislature. क्या लेजिस्लेचर है उससे भी बड़ी बात है कि कोर्ट में जाके देखो भाई न्याय क्या होता है, because न्यायालय में ही न्याय का प्रतिष्ठा होता है, इसीलिए नियम अलग-अलग नियम बनता है, ठीक है। जैसे एक सिंपल बात, जैसे लास्ट वीक भी बताया था आप लोगों को, जैसे हमारे देश में बहुत सारा ऐसे पुराने जमाने का रूल्स था जिसको समय के साथ साथ बदला, बदलाव किया गया, because समय के साथ साथ बहुत चीजों का गलत मतलब हमारे स-, दिमाग में घु-, घुस गया था। जैसे कि एक सबसे बड़ा गलत मतलब घुस गया था सतीदाह, ठीक है। सतीदाह का जो कॉन्सेप्ट, जो राममोहन रॉय और विद्यासागर ने क्या मेहनत करके सतीदाह का, है ना, जो विडो को जला दिया जाता था अपने ही पति के साथ, ठीक है। इसके पीछे पुराने जमाने में ऐसा कॉन्सेप्ट हुआ करता था जो मैं आपको लास्ट वीक बताया था कि पुराने जमाने में अगर किसी का पति मर, हस्बैंड मर जाता है तो अगर उसका विडो जिंदा रहता है तो जब भी विदेशी आक्रमण होता था तो उस, या फिर समाज इतना खराब भी हुआ करता था किसी टाइम पे कि वो पत्नी जो विडो होता था उसका अपना जो डिग्निटी है वो कुछ नहीं रहता था। तो इसके लिए क्या करता था वो लोग खुद ही आग में जल जाते थे। और यही कॉन्सेप्ट को कुछ लोगों ने समाज में एक गलत तरीके से प्रचार किया और बाद में ये चीज समय के साथ साथ चलता आ गया, किसी ने इसके बारे में क्वेश्चन नहीं किया, Jurisprudence नहीं किया बेसिकली। तो बाद में जब Jurisprudence और बेहतर हुआ, लोगों के दिमाग थोड़ा और खुला, तब जाके उसको धीरे धीरे बंद करवाया गया। तभी तो राममोहन रॉय, विद्यासागर ने किस तरह से इसको डेवलप किया, सतीदाह को भारत से बंद करवाया। विधवा विवाह, बचपन में लड़कियों का शादी हुआ जाता था, पाँच साल की उम्र में, तीन साल की उम्र में, ठीक है। आज भी भारत में कहीं कहीं थोड़ा बहुत प्रैक्टिसेस है, ठीक है, specially in northern part like Rajasthan, Gujarat, Haryana side में, गुजरात में इतना नहीं, हरियाणा में, ठीक है, उत्तर प्रदेश एरिया में थोड़ा बहुत अभी भी वहाँ पर इलिटरेसी, क्योंकि बहुत कोर कोर गाँव हैं जहाँ पर इलिटरेसी आज भी है बहुत ज़्यादा, तो अभी भी दिखता है ऐसा। ऐसे कोशिश जारी है कि लड़कियों को शिक्षित करना बहुत ज़रूरी है सर। सर लड़की शिक्षित होगा तो कम से कम अपना मांग करेगा, ठीक है, अपना मांग करेगा, बहुत ज़रूरी है। मांग करेगा मतलब क्या, वो अपना डिमांड फुलफिल करेगा। शायद हम कोलकाता में रह के ये समझ नहीं पाएँगे, या मुंबई में रह के, दिल्ली में रह के, या किसी भी सिटी में रह के, वी कांट अंडरस्टैंड कि प्रॉब्लम कहाँ है सोसाइटी में। तो बट बहुत सारे हार्डकोर इश्यूज है, even in Bengal also, Bengal में भी ऐसे ऐसे हार्डकोर एरिया है सर, कोर गाँव में अभी भी जहाँ पर लिटरेसी पहुँचा नहीं प्रॉपरली, अभी भी बच्चे से हालत में पाँच साल, सात साल, आठ साल, दस बारह साल की उम्र में लड़कियों का शादी हो जा रहा है, ठीक है। और ऐसे हालत में अभी क्या ओल्ड ओल्ड लोगों के साथ, और उनका बाद में देहांत हो जाता था, फिर ये बंदा तो विडो हो जाते थे। अब इस विडो हालत में एक लड़की को जिंदगी भर गुजारना पड़ता था, जिसको शादी का मतलब नहीं पता था, उसका शादी करवा दिया जाता था। आज शायद सुनने में आपको कहानी लगेगा, बट एक जमाने में ये सोसाइटी का एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम था, लेकिन इसको सुधारा गया, उसको सुधार के समाज को संस्कार किया गया। तो ऐसा ही न्यू न्यू कॉन्सेप्ट समाज के अंदर आ रहा है, उसके ऊपर काम करने का कोशिश किया जा रहा है, है ना, तभी तो कॉन्सेप्ट है ना। तो इसीलिए ये बहुत ही एक अच्छा पॉइंट है कि one should go to the courts and not to the legislature. नियम क्या है, कई बार सलमान का ये बात सीरियसली समझना पड़ेगा। कई बार ऐसे हम लोग मान लेते कि ऐसा नियम है मानना पड़ेगा, बट ऑलवेज क्या मानना पड़ेगा, हर बात जो लिखा हुआ है वही मानना पड़ेगा, ऐसा जरूरी थोड़ी है। उस लिखा हुआ चीज को भी सवाल कर सकते हैं ना। And that is the concept of Jurisprudence. जो ऑलरेडी लिखा हुआ है वो कितना जस्टिस है, कितना उसमें जस्टिस हो सकता है, ये समय के साथ समाज के साथ देखना, ये भी बहुत बड़ा काम है। That is why Jurisprudence is very important. इसलिए Salmond is very celebrated in modern day. Modern era में सलमोंड इज बहुत सेलिब्रेटेड एक लॉ मेकर्स माना, मतलब जूरिस्ट माना जाता है इनको। ओ सर मैं तो बहुत कुछ बता रहा हूँ, क्या आप लोग समझ में आ रहे हैं सर आप लोगों को? आज तो सर कहाँ से कहाँ जाएँगे हमें भी खुद को भी नहीं पता, क्योंकि इतना सारा डेफिनेशन, इतना सारा जूरिस्ट ने बताया कि कभी मैं महाभारत से लेके न्यूजीलैंड तक पहुँच गया, ठीक है। <laughs> सो आई होप कि आप समझ सकते हो। बोलो सर, कनेक्ट कर रहे हैं ना?
हाँ sir.
Okay sir. Sir Vino, Vino, Winogradov, ठीक है, विनोग्रेडॉफ जो है सर, ये विनोग्रेडॉफ ने क्या बताया, इन्होंने बताया कि describe law as the set of rules imposed and enforced, ठीक है। इनका मानना है कि एक सेट ऑफ रूल्स है, उसको इम्पोज कर दो, मतलब लगा दो भाई समाज में, ऐसा फॉलो करना होगा, and enforced by society with regard to the attribution and exercise of power over person and things.
ठीक है, सिंपल है। जैसे कि इनकम टैक्स लॉ बना दिया जाता है और फॉलो करना पड़ता है। अगर आप इनकम टैक्स नहीं दोगे तो आप कानूनन गलत करोगे, है ना। तो एग्जैक्टली कुछ चीजें हैं जैसे नॉट जस्ट इनकम टैक्स, ऐसे और भी चीजें हैं जो नियम बना के, जीएसटी रेट वो भी तो लॉ है, ठीक है, लॉ बना के रेट बना के सबके ऊपर दे दिया जाता है। लेकिन हाँ, आप उसके ऊपर सवाल कर सकते हो, उसके अगेंस्ट में बात, मतलब आप कोर्ट में जा सकते हो, ठीक है, अगर लॉजिक होगा, अगर आपको ऐसा, ऐसा अगर आप प्रूव कर पाओगे कि भाई इनकम टैक्स लगा के आपके साथ अनजस्टिस हो रहा है, ठीक है, या देश के साथ अनजस्टिस हो रहा है, if you can prove it then okay, इसके बारे में भी चर्चा करने का जगह है, ठीक है। बट सर ये भी विनोद, विनोग्राडोव का भी मानना कुछ गलत नहीं है कि it's a set of rules imposed and enforced by society with regard to the attribution and exercise of power over persons and things. इंसान के ऊपर भी पावर जताना और थिंग्स के ऊपर भी पावर जताना, ठीक है, ये होता है लॉ। <laughs> इनका मानना भी कुछ खराब नहीं लगा मुझे, ठीक है, ये भी काफी अच्छा बात है। <laughs> अकॉर्डिंग टू जॉन ऑस्टिन, ये भी काफी इनके बारे में चर्चा होता है लॉ में, ठीक है, जॉन ऑस्टिन का भी बड़ा चर्चा होता है। इनका मानना है law is the aggregate of rules, ये भी उसी तरह का बात कर रहे हैं जैसे अभी बात करके आए, ठीक है, aggregate of rules set by man as politically superior, जो पॉलिटिकली सुपीरियर होते हैं वो रूल्स बनाते हैं, और सोवेरिन्स, सोवेरिन्स मतलब वही जो रूलर होते हैं, ठीक है, to man as a political subject. In other words मतलब वो इंसान को एक पॉलिटिकल सब्जेक्ट मानते हैं। पॉलिटिकल सब्जेक्ट मतलब जैसे हम लोग सोसाइटी में रहते हैं, ठीक है, हम लोग पावर में नहीं है, ठीक है, पावर में कौन है, मिनिस्टर्स है, आईएएस आईपीएस ऑफिसर्स लोग हैं, ठीक है, या फिर देश के राष्ट्रपति हैं, या फिर देश को बनाने वाले पार्लियामेंट में, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट में, राज्यसभा में, लोकसभा में, स्टेट लोकसभा, राज्यसभा में, स्टेट के जो लेजिस्लेशन है उसमें, ठीक है, जो भी हमारे देश में कॉन्स्टिट्यूशन में बाद में डिटेल्स में बात करेंगे कि स्टेट कैसे चलता है, सेंट्रल कैसे चलता है, that's a different discussions, but try to understand कि ऑस्टिन का मानना है कि वी ऑल आर सब्जेक्ट, मतलब we all are political subject, मतलब आम आदमी और कुछ भी नहीं पॉलिटिकल सब्जेक्ट है, ठीक है, हमको पॉलिटिक्स के हिसाब से कभी इधर कभी उधर अपने हिसाब से वो लोग चलाते हैं, ठीक है, कौन, जो पॉलिटिकली सुपीरियर या सोवरेन होते हैं, ठीक है। In other words law is the command of the sovereign. तो लॉ क्या है, लॉ और कुछ भी नहीं, सोवरेन मतलब रूलर का कमांड है, जैसे कि हिटलर का मानना जैसा था, ठीक है, कि भाई हम ऐसा है ऐसे बोल रहे हैं, आपको ऐसा चलना पड़ेगा। जैसे चाइना में जैसे लोग चलते हैं, या साउथ कोरिया में, सॉरी नॉर्थ कोरिया में, किम क्या नाम है नॉर्थ कोरिया वाला, नॉर्थ कोरिया का प्रेसिडेंट का क्या नाम है, किम जोंग, अरे वो खतरनाक जो है सर, कुछ भी करता रहता है, मीटिंग में सो जाओगे तो फिर मार देगा वहीं पर गोली करके। अरे जानते हैं आप लोग नॉर्थ कोरिया का जो शासक है उसके बारे में, जो नॉर्थ कोरिया का प्रेसिडेंट है?
हेलो,
হ্যাঁ স্যার।
है ना, <laughs> तो इट्स लाइक दैट, ठीक है। तो किसी अलग-अलग तरीके का हो सकता है, आप कोई कमांडर ऐसा भी हो सकते हैं कि जो अच्छा भी हो सकता है, नॉट लाइक दैट कि हर कोई खराब ही होगा, ठीक है। अच्छा शासक भी तो होते हैं, ठीक है। सम्राट अशोका जैसा शासक भी हमारे देश में रहा है, चंद्रगुप्त मौर्य जैसा शासक भी हमारे स-, समाज में रहा है, वो भी सोवरेन कॉन्सेप्ट में ही चलाता था, है ना। डेमोक्रेसी तो तब हुआ नहीं करता था, ठीक है। डेमोक्रेसी किसी किसी एरिया में हुआ करता था, ठीक है। एक गुजरात में था डेमोक्रेसी जिसको द-, द्वारिका बोला जाता था, श्री कृष्ण भगवान का जो, अ, कैपिटल हुआ करता था ना सर, वो डेम-, वर्ल्ड का सबसे पहला डेमोक्रेसी के बारे में बात यहीं पर हुआ है। जो आज गुजरात है, बट एक जमाने में उसको द्वारिका कहा जाता था, द्वारिका देश, ये देखो आज भी है। ये वर्ल्ड का पहला डेमोक्रेसी है सर, ऐसा ही प्रूफ मिला है आज तक वर्ल्ड में। मतलब ये इतना पुराना एक शहर है, इवन नासा ने भी प्रूव कर दिया कि ये समुद्र के नीचे द्वारिका डूब गया है, ठीक है, बिकॉज सी लेवल बढ़ गया है तो द्वारिका समुद्र के नीचे है। इवन समुद्र के नीचे अभी भी बहुत सारा चीजें मिला है जो मतलब सी बेड के नीचे भी चला गया है, क्योंकि बहुत पुराना बात है, five thousand, seven thousand years ago, ठीक है। तो श्री कृष्ण भगवान का एरिया हुआ करता था और कृष्ण भगवान के इस एरिया में डेमोक्रेटिकली राजा को चूज किया जाता था, राजा के हाथ में सारा पावर नहीं होता था। तो वर्ल्ड का फर्स्ट डेमोक्रेसी वहाँ उस टाइम पे देखा गया था, जो ऑलमोस्ट आज से फाइव सिक्स थाउजेंड ईयर्स एगो, ठीक है। तो मजाक नहीं कर रहे सर, आप लोग ये सब इंडियन हिस्ट्री जानो, आपको समझ में आएगा, ठीक है, कहाँ से कहाँ चा-, चले जाएँगे। और उस, और एक डेमोक्रेसी के बारे में बात करेंगे, last two thousand, three thousand years ago, ठीक है, वर्ल्ड हमारे देश में सबसे अच्छा डेमोक्रेसी चलता था उड़ीसा में, जिसको आज उस जमाने में कलिंग कहा गया जाता था सर, कलिंग, ठीक है, नाम सुने होंगे आप लोग, ठीक है। कलिंग में भी डेमोक्रेसी हुआ करता था। तो सम्राट अशोका जो कलिंग में जो बहुत बड़ा, अ, युद्ध रचा था, आप लोगों को पता है कि अशोका ने बुद्धिस्ट रिलीजन अपनाने से पहले, ठीक है, सम्राट अशोका के कारण ही आज चाइना, जापान ये सब कंट्री बुद्धिज्म लिया है सर, ठीक है। तो इसका पूरा का पूरा क्रेडिट सम्राट अशोक के कारण ही है। तो सम्राट अशोक बुद्धिज्म अपनाने से पहले कलिंग रिवर के बगल में, ठीक है, जो कलिंग रिवर आज के वो एक्चुअली नदी का नाम है दया रिवर, अगर कभी भी उड़ीसा विजिट करते हो तो आपको दिखेगा उड़ीसा में, ये पुरी के पास ही है, ठीक है, ये कुछ ऐसा जगह में है, ये रिवर है दया रिवर बोल के एक रिवर है जिसको कलिंग रिवर कहा जाता था और उड़ीसा का नि-, न-, नाम के हिसाब से। तो उस रिवर के बगल में बहुत बड़ा घमासान युद्ध हुआ था उड़ीसा के राजा के साथ, मतलब कलिंग के राजा के साथ अशोका का, मतलब मगधा, मगध मतलब आज का यूपी, बिहार, नेपाल, ठीक है। तो इतना लड़ाई में ऑब्वियसली कलिंगों को हारना ही था, लेकिन कलिंग अशोका के अंडर में नहीं आना चाहता था, बिकॉज कलिंग डेमोक्रेटिकली चलता था। अब आप बोलोगे सर तो फिर सम्राट अशोका क्यों उसको अपनाने के लिए पागल हो रहा था? सर चाणक्य और सम्राट अशोका का एक, एक अटेम्प्ट ये था कि अगर भारत एक नहीं होगा, ठीक है, क्योंकि उस टाइम पे कुछ स्टेट्स ऐसा था जो अपने आप को अलग रखने का कोशिश कर रहा था, ठीक है, और इसमें प्रॉब्लम क्या हो रहा था, यूनिटी नहीं बन रहा था। याद से मैं
3000 years back, almost 2500 से 2600 इयर्स बैक का बात कर रहा हूँ, मतलब जीसस क्राइस्ट के जन्म से भी 300-400 साल पुराना बात। अलेक्जेंडर, ठीक है, अलेक्जेंडर जब भारत को अटैक किया तो मुश्किल यही हो रहा था कि भारत के राजा के अंदर यूनिटी नहीं हुआ करता था। तो चाणक्य ने बताया कि भाई यूनाइटेड इंडिया बनाना पड़ेगा, हर कोई अगर अपने आप को बोलेगा मैं अलग मैं अलग तो मुश्किल बढ़ जाएगा। तो सबसे बड़ा प्रॉब्लम हो रहा था, अशोका सभी राजा को एक कर लिया था, जीत लिया था, दक्षिण को भी जीत लिया था, नॉर्थ तो उसके हाथ में था ही, पूरा मगध मतलब यहाँ से अफगानिस्तान से लेके इस एरिया तक मगध का कैपिटल पूरा एकदम मणिपुर, बांग्लादेश, त्रिपुरा इस एरिया तक पूरा एकदम मगध के पार्ट में था। बट प्रॉब्लम जो था वो था सिर्फ ओडिशा को लेके। ओडिशा कैसे भी करके मान नहीं रहा था। इवन चाणक्य ने ओडिशा के राजकुमारी के साथ शादी भी दिलवाया था अशोका का, शादी हुआ भी था, और अशोका के साथ ओडिशा का जो राजपुत्री थे उनका बहुत ही अच्छा संबंध था, मतलब शादी के बाद भी। लेकिन फिर भी युद्ध हुआ और अपनी ही पत्नी मतलब जो कलिंग के फेवर में लड़ा, मतलब वो अपनी पत्नी के अगेंस्ट में लड़ाई लड़ा और उस कलिंग में सबको शस्त्र शिक्षा दिया जाता था उस जमाने में। तो कलिंग के जो राजकुमारी थे जिसके साथ अशोका का शादी भी हुआ था, उनके साथ अशोका खुद भी लड़ाई लड़ा। <laughs> आप सोच सकते हो ऐसे कहानी। लेकिन इसके बाद अशोका को बहुत खराब लगा तो अशोका सब छोड़ छाड़ के चला गया। लेकिन उस जमाने में अशोका ने पूरा भारत को एक किया था, ठीक है। तो पूरा भारत को एक किया था, लेकिन उसमें भी सोवरेनिटी थी, है ना। वो पूरा देश का अच्छा चाहता था ताकि हमारा देश फॉरेन अटैक से बचे रहे, ठीक है। तो कमेंट ऑफ द सोवरेन हमेशा खराब होगा ऐसा बात नहीं है। हमारे इतिहास में देखो सर, ये Jurisprudence ऐसे एक सब्जेक्ट है, इसमें आपको इतिहास में जाना पड़ेगा, इसमें आपको दुनिया भर के हिस्ट्री को देखना पड़ेगा। आप अपने कंट्री के अंदर भी बहुत सारा चीजें ढूंढोगे तो मिलेगा आपको, ठीक है। आपको आगे आगे मैं बताऊंगा प्रेसिडेंट बोल के कॉन्सेप्ट होता है लॉ में, प्रेसिडेंट को बहुत मतलब इंपॉर्टेंट माना जाता है। प्रेसिडेंट का मतलब क्या होता है? प्रेसिडेंट मतलब पहले जो भी घटना घटा है वो लॉ को बहुत हेल्प करता है समझने में। इसीलिए मैं आपको इतिहास बताता हूँ, because if you understand the history then you will understand the future, और तभी आप प्रेजेंट में सही डिसीजन ले पाओगे। इसलिए इतिहास समझना बहुत जरूरी है। Okay, it obliges a certain course of conducts और imposes a duty and is backed by a sanction. तो क्या कह रहा है ऑस्टिन? ऑस्टिन कह रहा है it's a command of sovereign, it obliges a certain course of conduct, कुछ करने के लिए कुछ कोर्स बना दिया गया, भाई ऐसे ऐसे करना पड़ेगा, और imposes a duty and is backed by a sanction, और उसको फॉलो करना होगा। Thus the command, duty and sanction are the three elements of law. तो फिर एज पर ऑस्टिन क्या हो गया, बड़ा ही फेमस है ऑस्टिन का बात, ठीक है, बहुत ही पूछते रहते हैं। दस द कमांड, इसका ऑस्टिन का मानना क्या हो गया, thus the command, duty and sanction, आदेश, उसको ड्यूटी और उसको सैंक्शन करके चलना, ठीक है। They are the three elements of law, ठीक है, आप समझ रहे हो, ठीक है। केल्सन, ये भी बड़ा फेमस, मतलब इनको लेके भी चर्चा होता है। Kelsen gives a pure theory of law, इन्होंने लॉ का प्योर थ्योरी में बात किया। सर क्या होता है pure theory? Sir according to him law is a normative science. Sir normative science मतलब, सर नॉर्मेटिव साइंस मतलब जो क्या बोले सर इसको, आइडियल बोल सकते हो, आइडियल साइंस, ठीक है, normative science. The legal norms are ought norms as distinct from is norms of physical and natural science, मतलब जो फिजिकल एंड नेचुरल साइंस से जुड़ा हुआ है। Law does not attempt to describe what actually occurs, मतलब क्या कह रहा है सर केल्सन, सुनो, केल्सन का मानना है कि law does not attempt to describe what actually occurs, क्या होने वाला है इसके बारे में लॉ बात नहीं करता, but only prescribe, only prescribe certain rules, बस कुछ नियम बताते हैं। The science of law to Kelsen is the knowledge of hierarchy of normative relations, ठीक है, कि एक आदर्श व्यवस्था कैसा होना चाहिए उसको बताने का जो ज्ञान है, जो हायरार्की है, ठीक है, ये सबसे ऊपर में प्रेसिडेंट होंगे, उसके नीचे मंत्रियाँ होंगे, मंत्रियों के हेड में प्रधानमंत्री होंगे, प्रधानमंत्रियों के नीचे ऑफिसर्स होंगे या परिषद होंगे, सेक्रेटरीज होंगे, ऐसे टाइप में कॉन्सेप्ट को समझो, ठीक है। तो हायरार्की, जैसे एक ऑफिस में क्या होता है, सबसे ऊपर डायरेक्टर्स होते हैं, चेयरमैन होते हैं, चेयरपर्सन होते हैं, उसके नीचे आपका मैनेजर्स होते हैं, एमबीएस होते हैं या चार्टर्ड्स होते हैं, इस तरह से उसके नीचे सुपरवाइजर्स होते हैं, उसके नीचे लेबर्स लोग काम करते हैं। तो it's a knowledge of hierarchy. Hierarchy का मतलब क्या है? चेन ऑफ हायरार्की, मतलब किसके नीचे कौन किस तरह से काम करेगा। That is a simple concept of hierarchy. एक समाज को चलाने के लिए ऐसे लॉ का जरूरत पड़ता है, एक हायरार्की बनाने का जरूरत पड़ता है, एक आदर्श व्यवस्था बनाना पड़ता है। व्यवस्था समझते हो ना, व्यवस्था मतलब एक ऐसा कॉन्सेप्ट का राज्य, एक ऐसा कॉन्सेप्ट में एक देश को चलाना जो एक हायरार्की कॉन्सेप्ट में चलेगा। All norms derive their power from ultimate norm called grand norm, ठीक है। ये ग्रांड नॉर्म क्या होता है? ये एक जर्मन लैंग्वेज, ये ग्रांड नॉर्म जो है ये एक जर्मन लैंग्वेज है। चलो मैं आपको ग्रांड नॉर्म का मतलब बताता हूँ। ये ग्रांड नॉर्म जो होता है ये जर्मन लैंग्वेज, इसका मतलब होता है बेसिक नॉर्म, ठीक है। जर्मनी में बोलते हैं ग्रांड नॉर्म, ठीक है, क्या बोलते हैं जर्मन में? ग्रांड नॉर्म। यहाँ पर थोड़ा जर्मन भी आ गया, ठीक है, जर्मन भी आ गया। अब इसीलिए मैं थोड़ा आपको देख, दिखा भी दे रहा हूँ। जर्मनी में बेसिक नॉर्म को बोला जाता है ग्रांड नॉर्म। तो हर चीज का एक बेसिक कॉन्सेप्ट है, concept of pure theory of law created by Hans Kelsen, a jurist and legal philosopher, ठीक है। तो ये जूरिस्ट भी थे और लीगल फिलोसोफर भी थे। तो I hope you understand now कि केल्सन का क्या मानना है। तो ये इसका क्या कहना बड़ा सिंपल है कि भाई बेसिक चीजों पे ध्यान देना चाहिए, बेसिक मैटर पे ध्यान देके जो नियम कानून, जो हायरार्की ऑफ नॉर्मेटिव रिलेशनशिप बनता है समाज के अंदर, दैट इज द लॉ, ठीक है। मतलब इसको मैं थोड़ा ऐसे जोड़ सकता हूँ। अ, सर एक थोड़ा कंट्रोवर्शियल पॉइंट, कंट्रोवर्शियल मतलब लोग सोचते हैं कंट्रोवर्शियल, एक्चुअली इसको कंट्रोवर्सी किया गया। चलो मैं आपको समझाता हूँ।
सर आप हर चीज़ पे अपना ओपिनियन दे रहे हो क्या? नहीं नहीं सर, मैं एकदम बिल्कुल अपना ओपिनियन, जब बस मैं मेरा फीलिंग्स आपके साथ शेयर कर रहा हूँ, आपको ठीक लगे तो आप मानना, अगर ठीक ना लगे तो बिल्कुल ना माने, बट सोचिए ज़रूर। सर हमारे समाज में, हमारा जो सोसाइटी, इंडियन सोसाइटी में, मैं थोड़ा हिंदू कल्चर में ही बात करूंगा थोड़ा सा। सर एक कॉन्सेप्ट है कि जैसे कुछ लोग, जैसे एक व्यवस्था है ना सर, एक एक एक, एक वर्णाश्रम बोलते हैं उसको, या वर्ण व्यवस्था। हाँ, वर्ण व्यवस्था आप लोग जानते हो ना वर्ण व्यवस्था क्या होता है? हाँ सर,
হ্যাঁ দাদা।
जिसमें ब्राह्मण का एक कॉन्सेप्ट होता है। हायरार्की देखो सर, समाज के सबसे ऊपर होना चाहिए ब्राह्मण। आप समझो सर बात को, समाज के सबसे ऊपर होना चाहिए ब्राह्मण, ब्राह्मण के नीचे होना चाहिए, ऐसे नीचे नहीं, क्या बोले सर इसको, नीचे ऊपर नहीं करना चाहिए। एक ब्राह्मण समाज होना चाहिए, एक क्षत्रिय समाज होना चाहिए। क्षत्रिय मतलब, क्षत्रिय मतलब एडमिनिस्ट्रेशन सर, एडमिनिस्ट्रेशन। एक बहुत इंटरेस्टिंग चीज बताने वाले हैं आपको, ध्यान से सुनिए बात को। ब्राह्मण, क्षत्रिय और क्या है सर बोलो, वैश्य। और वैश्य मतलब बिजनेसमैन। और कॉन्सेप्ट क्या है सर, शूद्र। शूद्र मतलब लेबर या फिर वर्कर। हाँ सर, अब बताओ, आप मुझे बताओ, ये जो चार सेक्शंस हम लोग हमारे पुराने हिंदू सिस्टम में देखते हैं, क्या ये सिस्टम आज के सोसाइटी में अवेलेबल नहीं है? सो कॉल्ड एडुकेटेड सोसाइटी में? क्या इंग्लैंड के सोसाइटी में अवेलेबल नहीं है? क्या अरबियन सोसाइटी में अवेलेबल नहीं है? सर ब्राह्मण मतलब टीचर्स, या फिर आप ऐसे बोलो आ, जो बेसिकली एडवाइजर होते हैं। जैसे हमारे देश में अगर मैं बात करूं आपको, एक रियलिटी बताता हूं आपको सर। हमारे देश का जो सलाहकार है, एक फेमस सलाहकार का नाम बताओ ना, जो हमारा देश का सिक्योरिटी इंटेलिजेंस का एडवाइजर है, कौन है सिक्योरिटी इंटेलिजेंस का एडवाइजर? जल्दी बताओ ना कोई नाम मुझे। अरे बोलो। जो बेसिकली पाकिस्तान में रहा है, भारत में जो, भारत ने जो स्ट्राइक किया था अभी पाकिस्तान के ऊपर, उसका पूरा का पूरा जो प्लानिंग बनाया है, वही तो बताओगे मुझे कौन है जिन्होंने भारत को अभी फॉरेन अटैक से बचा रहा है या फिर, हाँ बोलो।
बोलो सर, बोलो, आवाज नहीं आया।
Sir Ajit Doval.
Thank you sir, Ajit Doval, thank you. ठीक है, ये पाकिस्तान में जाके पंद्रह साल रहा है सर, समझ सकते हो, खुफिया एजेंसी बन के, ताकि हमारे देश के ऊपर कोई भी अटैक आने से पहले हम अपने आप को बचा पाए। तो ये कौन हो गया? ये ओरिजिनल में ब्राह्मण है सर, हिमाचल प्रदेश की ब्राह्मण है, मैं आपको बता देता हूँ, ठीक है, ओरिजिनल में ब्राह्मण है। पर वो मतलब ब्राह्मण का मतलब सर जो पूजा करते हैं वो ब्राह्मण नहीं, ब्राह्मण का मतलब होता है नॉलेजेबल पर्सन, ठीक है, जिनको डिफरेंट कॉन्सेप्ट में नॉलेज आता है सर, ज्ञान आता है, जो टीचिंग भी कर सकते हैं, जो प्रधानमंत्री का उपदेष्टा भी बन सकते हैं, ठीक है, जो किसी भी कंपनी में सलाहकार बन सकते हैं। बेसिकली इनका रोल होता है एडवाइजर लेवल में काम करना, ठीक है, एज ए चार्टर्ड अकाउंटेंट काम करना, एज ए कंपनी सेक्रेटरी काम, काम करना, जो एक ब्राह्मण का ही रोल प्ले करता है, सलाहकार, ठीक है। और ओरिजिनल में ऐसा ही होता है, चाहे आप किसी भी कंट्री में देख लो। ये जबरदस्ती हिंदू कल्चर में भेदभाव है बोल के ना, कि ब्रिटिशर्स ने इस तरह का चालू किया, भेदभाव है बोल के। भेदभाव मतलब हम लोग डिफरेंशिएट करते हैं, ये और कुछ नहीं, दूसरे के चीज को खराब करना, खराब दिखाना। सर ऐसा क्यों बोल रहे हो? मैं आपको अभी बताता हूँ कि ब्रिटिशर्स खुद कितना भेदभाव करता था, ठीक है, लेकिन हमारे सिस्टम को खराब बोल के पूरा दुनिया भर में यही सिस्टम चलता है, होल वर्ल्ड में यही सिस्टम चलता है। कोई ना कोई होते हैं जो टीचर्स होते हैं या एडवाइजर होते हैं, वो एक एडवाइजर का रोल प्ले करते हैं। क्षत्रिय होते हैं जो लड़ाई लड़ते हैं सर, ठीक है, जो आगे के जमाने में किंग हुआ करता था। किंग क्या करता था? देश को प्रोटेक्शन देता था, प्रजा को प्रोटेक्शन देता था। आज हमारे देश में किंग का जगह कौन लेता है? आर्मी चीफ लेते हैं। हाँ सर, आर्मी चीफ लेते हैं। काम तो वही है, बस थोड़ा नाम बदला है। वैश्य या बिजनेसमैन, देश का इकोनॉमी का पूरा का पूरा भार इनके ऊपर होते हैं। देश का आर्थिक व्यवस्था, देश के अंदर बिजनेस सिस्टम को बरकरार रखना, देश का जीडीपी देखना, देश के अंदर प्रोडक्शन मेंटेन करना, लोगों का जो भी नीड है उसको फुलफिल करना, सब वैश्य समाज का काम है सर, तो बिजनेसमैन, ठीक है। एंड शूद्र समाज, जो वर्कर होते हैं कंपनीज में काम करते हैं, जॉब, जॉब करते हैं, जॉबर्स, हाँ, जिसके पीछे पूरा का पूरा समाज जॉब चाहिए जॉब चाहिए करके पागल हो रहे हैं। They all are शूद्र। शूद्र मतलब छोटा जात नहीं रे बाबा, शूद्र मतलब वर्किंग, जो सिर्फ काम करने का काम सोचता है कि भाई मेरे को काम दो, मैं काम कर दूंगा, चाहे वो डिफरेंट काइंड ऑफ काम हो सकता है, वो टीसीएस में टाई झुला के भी काम हो सकता है, ठीक है, या फिर किसी ड्रेन के नीचे जाके नर्दमा साफ करना भी हो सकता है, ठीक है, लैट्रिन क्लियर करना भी, क्लीन करना भी हो सकता है, या फिर ग्रोसरी दुकान में लेबर का काम भी करना हो सकता है। बेसिकली जो जॉब करते हैं, they are शूद्र। तो कोई खराब काम करते हैं क्या? अपना काम करते हैं। क्या वो आज के सोसाइटी में नहीं है? हाँ सर, क्या ये शूद्र सिस्टम आज के सोसाइटी में नहीं है क्या?
आप ही बताओ। बिल्कुल ऐसा नहीं है, सब कुछ पहले जैसा ही है। पुरान, पुराने जमाने में भी ऐसा ही था। ये तो अच्छा तो फिर ब्रिटिश जब हम लोगों को बोला ऐसा, ब्रिटिश ऑथर्स, बहुत सारे ब्रिटिश ऑथर्स ने ऐसा बोला था, जो लोग क्रिटिसाइज करना चाहता था कि हिंदू सिस्टम में, इंडियन सिस्टम में भेदभाव है, हम लोग क्रिटिसिज्म करते हैं, कास्ट क्रिटिसिज्म करते हैं। तो फिर ये लोग, ब्रिटिश लोग अपने ऑफिस के सामने क्या लिख के रखता था? Indians and dogs are not allowed. हाँ, ये तो एक पूरा ह्यूमन रेस को ऐसा मानता था। जालियनवाला बाग में लाखों लोगों को मारा sir, because just because they are Indians. और ऑफिस के सामने Indians and dogs are not allowed ऐसे लिख के रखता था। You all know about this. तो भेदभाव का राजनीति थी ये लोग किया है सर, यूरोपियंस ने किया है। हम लोग भेदभाव नहीं किया, हम लोग तो एक साइंटिफिक समाज व्यवस्था रखा था, लेकिन लोगों के मन में घुसाया गया कि भाई हम लोग भेदभाव करते हैं। हाँ सर, ये सच्चाई है सर, कभी सोचोगे तो समझ में आएगा। मैंने मेरे मन में बहुत लोग मेरे को पूछता है, मैं भी यही सोचता था कि हिंदू सिस्टम में भेदभाव बहुत है, कास्ट क्रिटिसिज्म बहुत है, लेकिन धीरे धीरे जितना समय जा रहा है मैं सोच रहा हूँ जो जो बंदा सुबह सुबह मेरे घर का कूड़ा लेके जाते हैं, कचरा लेके जाते हैं, बंदा जात में कोई भी हो, मैं एक बार पूछा तो वो ब्राह्मण है बाई कास्ट, लेकिन वो काम क्या करते हैं, शूद्र का करते हैं। तो ये शूद्र, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, ये कोई टाइटल से नहीं आता, ये कर्म से आता है। हमारे देश में जो सिस्टम है ये कर्म के आधार में था, फ्रॉम योर वर्किंग कॉन्सेप्ट, कि आप कौन हो, क्या करते हो। ये एस सी एस टी जो फालतू का कॉन्सेप्ट बना के रखा है ना राजनीति करके, ये बेकार का कॉन्सेप्ट है। कॉन्सेप्ट तो ऐसा होना चाहिए कि कौन क्या करता है उसके बेसिस में, ठीक है। ये खिचड़ी बना दिया आज की सोसाइटी में। पुराना सिस्टम बहुत बहुत ही बेहतरीन था, एक्चुअली कुछ लोगों ने इसका मिसयूज किया, ठीक है। जो बेसिकली क्या बोलूं सर, दो नंबर लोग जो सोसाइटी को रूल करना चाह, चाहे वो हमारा देशी हो या विदेशी। देशी लोग भी कुछ कम नहीं है, सारा का सारा दोष यूरोपियंस को भी देना नहीं चाहिए। हमारे देश में भी ऐसे गलत लोग थे जिनके पास थोड़ा पावर आते ही ना, वो एकदम अपने पावर का मिसयूज करके सोसाइटी को करप्ट कर दिया, ठीक है। तो इसी तरह का ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, ठीक है, ये क्या है, हायरार्की है। मैं आपको क्यों समझा रहा हूँ ये सब, हायरार्की है। इस तरह का हायरार्की कॉन्सेप्ट में एक रूल्स बना के भाई ये ये काम करेगा, वो वो काम करेगा, इसके थ्रू से समाज का एक एक जस्टिस सिस्टम क्रिएट करेगा, जो आज भी चलता है, ठीक है, आज भी आज भी चलता है, सेम टू सेम कॉन्सेप्ट, ठीक है। ऐसा कभी थोड़ी ना था। जैसे एक चीज आपको मैं बताना चाहूंगा, जैसे अजीत डोभाल हमारे सिक्योरिटी इंटेलिजेंस है, ओरिजिनल में वो ब्राह्मण है, अगर मैं टाइटल वाइज बात करूँ तो। अच्छा, मोदी जी सर जो हमारे प्रधानमंत्री हैं वो अदर बैकवर्ड कास्ट है, ओबीसी है, ठीक है। हमारा जो प्रेसिडेंट है सर वो शेड्यूल कास्ट है, ठीक है। तो प्रेसिडेंट मतलब आप ऐसे बोल सकते हो, प्रेसिडेंट मतलब जो क्षत्रिय काम कर रहे हैं, है ना, पूरा सभी चीजों का चीफ है वो, ठीक है, एडमिनिस्ट्रेशन संभाल रहे हैं। या मोदी जी को आप देख सकते हो। तो ये एससी और और क्या सर, ओबीसी, ये दोनों हमारे देश का क्षत्रिय पैटर्न में ऊपर में है। ब्राह्मण में अजीत डोभाल जैसे लोग हैं, ठीक है। वैश्य में अंबानी है, बहुत सारे हैं, आप जानते हो, अदानी हैं, बहुत सारे हैं, ऐसे छोटा मोटा बहुत सारा है। और शूद्र में सर वो हर कोई शूद्र जो सिर्फ जॉब ढूंढ रहे हैं, वो हर कोई शूद्र है। अगर मैं जॉब करता हूँ तो मैं शूद्र, मेरे घर में जो काम करने आते हैं तो मैं वो भी शूद्र, चाहे वो टीसीएस में जाए या कॉग्निजेंट में जाए या इन्फोसिस में जाए, वो भी शूद्र। सर ऐसा थोड़ी है सर, शूद्र मतलब वर्किंग क्लास, ये हिंदी में या बंगाली में बोलने से थोड़ी ना मतलब बदल जाता है। वर्किंग क्लास, बस यही है शूद्र का मतलब, कोई खराबी थोड़ी है इसमें। अब ये सब सिस्टम तो बहुत प्राचीन सिस्टम है। अब इसको बाद में अलग-अलग रिसर्चर ने, जूरिस्ट ने अपने अपने कंट्री में वो लोग भी कम काम किया, ठीक है। जैसे केल्सन का concept, knowledge of hierarchy of normative relations, all norms derive from their power from ultimate norm called grand norm, मतलब बेसिक रूल्स। ओके, अब कुछ हिस्टोरिकल डेफिनेशंस Of Law में बात करते हैं। जैसे मैं आप लोगों को बोला था ना, आज मैं कहाँ से कहाँ जाऊँगा आप लोगों को पढ़ाते पढ़ाते मुझे खुद भी नहीं पता। Savigny's theory of law can be summarized as follows, that law is a matter of unconscious and organic growth. Law is a matter of unconscious and organic growth. Therefore, law is found and not made. Law बनाया नहीं जाता, लॉ मिल जाता है, ठीक है, because ये अनकॉन्शियस एंड ऑर्गेनिक ग्रोथ है सर, जानबूझ के नियम नहीं बना जाता। किसका मानना है ये? सेविंग्स का मानना है, ठीक है। ये भी एक फेमस जूरिस्ट है, फेमस लॉ मेकर्स में से है दुनिया भर में, ठीक है। इनका मानना है कि ये अनकॉन्शियसली बिल्ड होता है, कॉन्शियसली नहीं, मतलब सोच समझ के आप नियम नहीं बना सकते, इनका मानना है। Therefore law is found and not made, law मिल जाता है, लॉ बनाया नहीं जाता। <laughs> इनका अलग ही सोच है सर, ठीक है। लॉ मिल जाता है, लॉ बनाया नहीं जाता। Law is not universal in its nature, <laughs> इनका मानना है कि लॉ यूनिवर्सल नहीं है, ठीक है। Law is not universal in its nature like language, जैसे लैंग्वेज यूनिवर्सल होते हैं, है ना, जैसे इंग्लिश आज की डेट में एक यूनिवर्सल इंटरनेशनल लैंग्वेज हो गया है वर्ल्ड वाइड। ऐसे हर कोई कंट्री नहीं बोलता, बट फिर भी क्योंकि लास्ट हंड्रेड टू हंड्रेड ईयर्स में ब्रिटिश ने बहुत सारे कंट्री में कॉलोनी बनाया था, स्पेशली अफ्रीकन नेशंस में, आपका साउथ एशियन कंट्रीज में, इंडिया में, ठीक है, उधर आपका साउथ अमेरिका में, तो बहुत सारे कंट्रीज इंग्लिश में बात करते हैं, ठीक है। और यूएस में भी, यूएस में भी ब्रिटिश का कॉलोनी हुआ करता था, ठीक है। तो नाइनटी, सेवनटीन सेवेंटी थ्री में यूएसए ने ब्रिटिश से अपना आज़ादी लिया है सर, इसका बहुत सारा कहानी है। तो that is why recent trend में लास्ट 200 300 इयर्स में हम लोग देख पा रहे हैं सर, स्पेशली इन 200 300 इयर्स कि इंग्लिश एक इंटरनेशनल लैंग्वेज बन गया है, ठीक है। तो ये यूनिवर्सल हो गया। जैसे हमारे देश में इंडिया के अंदर में अगर बात करूँ तो इसमें हिंदी सबसे पॉपुलर इसलिए है बिकॉज हर कोई स्टेट कहीं ना कहीं हिंदी कनेक्ट कर लेता है। लेकिन ये सारा का सारा भाषा एक लैंग्वेज से बना है। ऐसे बी आर अंबेडकर बोला था, जानते हो ना, कि संस्कृत को नेशनल लैंग्वेज बना दो जब भारत आज़ादी हुआ था, ठीक है, तो किसी को कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, ना तो साउथ इंडियंस को प्रॉब्लम होगा ना ही नॉर्थ इंडियन को प्रॉब्लम होगा, ठीक है। लेकिन किया नहीं, ठीक है, जो भी हो, बट बना देता तो शायद आज इंडिया के लिए और बेहतर होता। ये मेरा भी ऐसा लगता है मुझे, क्योंकि अल्टीमेटली सभी लैंग्वेज तो संस्कृत से ही बना है, ठीक है। इवन तमिल जो है वो भी संस्कृत के साथ कनेक्टेड ही एक लैंग्वेज है। ऐसे तमिलियंस बोलते हैं कि संस्कृत और तमिल सेम है <laughs> मतलब ऑलमोस्ट सेम, तमिल और संस्कृत सिस्टर लैंग्वेज है, ठीक है, ये तमिलियंस का मानना है। तो जो भी हो, लेकिन लैंग्वेज जैसे कि हिंदी सबसे पॉपुलर इसलिए बन गया बिकॉज सारे के सारे स्टेट ऐसे रीजनल लैंग्वेज बोलते हैं, बट हर कोई हिंदी से कनेक्ट करता है बिकॉज हिंदी संस्कृत से सबसे ज्यादा कनेक्ट करता है। तो इसलिए उस क्या हो गया, ऑटोमेटिकली एक ऑर्गेनिक ग्रोथ हो गया, एक यूनिवर्सल कॉन्सेप्ट बन गया हिंदी के साथ, ठीक है। तो ये अलग अलग, लेकिन साउथ इंडियन वाले हिंदी बोलने में बहुत ही मुश्किल करते हैं, उनको उन, उनको लगता है कि हिंदी को नेशनल लैंग्वेज कभी नहीं करना चाहिए, और ऐसे भी हमारे देश में कोई नेशनल लैंग्वेज है ही नहीं, ठीक है, हमारे देश में कोई नेशनल लैंग्वेज नहीं है, बट फिर भी हिंदी एक यूनिवर्सल एक्सेप्टेंस हो गया है, ठीक है। तो law is not universal in its nature, like language it varies with people and age. तो लॉ का भी कोई यूनिवर्सल नेचर नहीं होता, ये पीपल और एज के साथ अलग भी हो सकता है। हाँ, ये बात तो है, ठीक है, ये बात तो है सर। इसीलिए सेम गलती पे 18 प्लस का जो सजा होता है, 16 का वो सजा नहीं होता, या 14 का वो सजा नहीं होता। हाँ सर, सेम गलती पे 18 प्लस होने पे आपको जो सजा दिया जाता है, जो पनिशमेंट मिलता है, अगर आपका एज 14 साल का है या 15 साल का है या 16 साल का है, मतलब जब तक आप बिलो 18 हो आपको सेम काइंड ऑफ सजा नहीं मिलता, सेम काइंड ऑफ पनिशमेंट आपको नहीं दिया जाता। तो लॉ सबके लिए बराबर नहीं हुआ, पीपल एज के साथ भी डिफर कर गया। क्या रे, मानोगे कि नहीं मानोगे इसको? हेलो, बोलिए सर, बोलिए। आप लोगों का हाँ ना बहुत ज़रूरी है। History of definition of law, historical definition of law. तो हम लोग नेचुरल से पॉजिटिविस्टिक थे, हम लोग हिस्टोरिकल पे आ गए अभी। अरे सबको समझ आ रहा है कि नहीं?
হ্যাঁ স্যার।
ओके, अच्छा, another very interesting point sir. Sir custom, custom, custom क्या होता है सर? कस्टम का मतलब होता है प्रथा। हाँ, प्रथा जो बहुत दिनों से चले आ रहे हैं। Custom not only precede legislation but it is superior to it. Sir हमारे देश में जो लॉ बनता है, not just in our country, throughout the world, किसी भी कंट्री में जो लॉ बनता है ना, वो कस्टम से बनता है। सर क्या बात करते हो, कस्टम से बनता है? यस, कस्टम्स। कस्टम मतलब प्रथा जो चले आ रहे हैं, जो उस एरिया का लोग मानते हैं, जो उस कबीला का, कबीला समझते हो ना, ग्रुप ऑफ पीपल उसको मानते हैं, एक समाज मानते हैं, प्रथा है। जैसे शादी के टाइम पे एक स्पेशल वे में शादी होता है, किसी का एक स्टाइल में, किसी का दूसरे स्टाइल में, बिकॉज उनका ऐसा मान्यता है, ठीक है। किसी का पहनावा अलग हो सकता है, है ना। आप नॉर्थ ईस्ट में जाओ वहाँ का पहनावा थोड़ा अलग, आप बंगाल में आओ वहाँ का पहनावा अलग, मतलब जिस पोशाक से शादी वगैरह किया जाता है। आप साउथ में जाओ थोड़ा अलग, आप नॉर्थ में जाओ थोड़ा अलग, आप गुजरात में जाओ, वेस्टर्न में जाओ, मराठा में जाओ, हाँ। तो ये क्या है सर? कस्टम्स है, <coughs> प्रथा। Not only precedes legislation but it is superior to it. ये सिर्फ लेजिस्लेशन को प्रीसीड ही नहीं करता, ये बहुत सुपीरियर भी माना जाता है कस्टम्स को। That is, law should always conform to the popular consciousness. Popular consciousness को लॉ बहुत ज्यादा वैल्यू करता है। पॉपुलर कॉन्शियसनेस मतलब बहुत दिनों से चले आ रहे हैं और मैक्सिमम लोग यही मानता है, मान्यता है ऐसा, ठीक है। तो एग्जैक्टली जिस चीज का मान्यता है, मान्यता मतलब कॉन्शियस मतलब क्या, जागरूकता। लोग इसको मानते हैं, लोग इसको जानते हैं, लोग इसको समझते हैं, तो उसको वैल्यू करना चाहिए लॉ को। जैसे एक बड़ा सिंपल बात है सर, आप बोलोगे कंट्रोवर्सी, बट कंट्रोवर्सी नहीं है। सुप्रीम कोर्ट ने राम मंदिर बनाने में फैसला दिया। हाँ सर, अब कोई कोई जो लोग सर जिनका मानना है कि नहीं सेकुलरिज्म है, राम मंदिर का बात नहीं करना चाहिए, सर बात सेकुलरिज्म का है ही नहीं, तो फिर सुप्रीम कोर्ट ने क्यों ऐसा डिसीजन दिया? कंट्री तो सेकुलर है, संविधान पे तो बोला हुआ है। इवन इस्लामिक जो लॉ बोर्ड है उसने भी इस मैटर को माना है। सर अब सवाल ये उठता है कि राम मंदिर के कॉन्सेप्ट में जो लोग सेकुलर झंडा गाड़ता है सर, सेकुलरिज्म का झंडा गाड़ता है, जिनको लगता है कि सेकुलर कंट्री में राम मंदिर नहीं बनना चाहिए, है ना। अब सवाल ये उठता है तो फिर सुप्रीम कोर्ट ने ऐसा डिसीजन क्यों दिया? अब कोई बोलेगा सर बीजेपी गवर्नमेंट इसलिए दिया। चलो सर ये उनका कंट्रोवर्सी है, बट मैं आप तो आपको इसी पॉइंट में बात करूंगा। मेरा तो पॉइंट इसी पॉइंट में है कि प्रथा, कॉन्शियसनेस। अब कॉन्सेप्ट इज दैट कि ये राम मंदिर का कॉन्सेप्ट का हिस्ट्री आपको समझना पड़ेगा, ये आज का बात नहीं है, ये तो सर मुगल जमाने का बात है। और जब भारत को आजादी मिला था उसके बाद ये मुद्दा खत्म नहीं हुआ, हुआ था। उत्तर प्रदेश में जिस एरिया में राम मंदिर है सर, जो सरयू, सरयू रिवर के बगल में अयोध्या, ठीक है, सरयू न-, सरयू नदी के बगल में अयोध्या में जहां पर राम मंदिर बन रहा है, ये राम मंदिर बहुत पुराने जमाने का है। इसको गिरा के बाबर ने मस्जिद बनाया था और ये वहां का लोकल लोगों को भी पता था और भारत के हर एक पुराने जिन जो स्कॉलर्स है, they all know about this things. क्योंकि जैसे एक सिंपल, एक सिंपल बात है, अगर हजरत मोहम्मद का घर है मक्का में, जो मुस्लिम हज में जाते हैं, तो फिर राम जी का भी तो कोई घर होना चाहिए, लेकिन वो घर की जगह मस्जिद बना हुआ है।
आप लोग कोई भी बोलो सर, राम मंदिर, राम का जन्म स्थान कोई तो है सर, सबको पता है, हम लोग इतिहास में पढ़े हैं, रामायण में पढ़े हैं कि अयोध्या में राम जी का जन्म हुआ है दशरथ के पुत्र के हिसाब से। तो फिर राम जी का घर कहाँ? उनका कुछ तो मंदिर होना चाहिए जो था, इवन खुदाई करके मिला भी है। तो ये तो बोला जा रहा था, ये तो बोला जा रहा था। फिर ये आस्था का बात है, ये आस्था का बात है। अगर ऐसा होता, अगर पूरा बात सिर्फ मस्जिद गिरा के मंदिर बनाने का होता, तब तो भारत में 90 करोड़ से भी ज्यादा हिंदू रहता है और हार्डली 30 से 40 करोड़ का मुसलमान रहते हैं। तो ये 90 करोड़ हिंदू, इनका जो जो भी कॉन्सेप्ट है, तो फिर सारा का सारा मस्जिद को गिरा देता और भारत के हिंदू राष्ट्र बना देता। बट ऐसा तो नहीं है ना सर, ऐसा हुआ भी नहीं है। बात सिर्फ राम जी के आस्था पे था। तो फिर जैसे हजरत मोहम्मद का नाम है मक्का है, लोग हज में जाते हैं, तो फिर राम जी को जो पूरा भारत मानते हैं उनके आस्था का क्या होगा? वो कहाँ जाएँगे फिर? राम मंदिर तो है, सबको पता है, लेकिन राम मंदिर है नहीं, उसके ऊपर बाबर का मस्जिद बना हुआ है। और ये बाबर कौन है? ये कोई किसी का गॉड है क्या? लूटेरा है सर, भारत में आया था लूटने के लिए। मुसलमान का भी कोई नहीं लगता, ये तो मुसलमान का भी कोई नहीं लगता, ये तो लूटने आया था, लोगों को मार के लूटने के लिए आया था, पर वो लूटा नहीं, भारत में रह गया, लूट के गया नहीं, यहीं पर रह गया। उसका मस्जिद था। मुझे आज तक समझ में नहीं तो किसी को बाबर के बारे में क्या पता है। राम को लोग भगवान मानते हैं, बाबर को कोई भगवान नहीं मानता, वो तो शासक था। तो फिर बाबर के मस्जिद गिराने में लोगों को प्रॉब्लम क्या है? वो तो लोग यहाँ पर शासन करने के लिए आया था हमको मार के, लेकिन लोग सोच रहे नहीं इसमें हिंदू मुस्लिम है। अरे कोई हिंदू मुस्लिम का खेल नहीं है, तो फिर राम मंदिर कहाँ है? तो that is all about custom. तो तभी सुप्रीम कोर्ट ने इवन इस मुसलमान के जो वक्फ बोर्ड था, आपको यहाँ पर ये सब चीज पता चलेगा। मैं आपके साथ ये सब बात इसलिए नहीं कर रहा हूँ कि मैं आपको कंट्रोवर्सी में डालना नहीं चाहता। ये सब केस बना है ना सर, ये सब लॉ हुआ है ना, सुप्रीम कोर्ट ने ऑर्डर कर रहा है ना सर, तो इस सब सिस्टम में किस तरह से सिस्टम बनता है, जस्टिस कैसे बनता है। स्टार्टिंग में ही आपको मैं बोला सर, ये न्याय और अन्याय का खेल है, source of law. This is all about न्याय एंड अन्याय। न्याय क्या है, अन्याय क्या है, कौन गलत कर रहा है, कौन सही कर रहा है, ये बहुत बड़ा चीज है। ठीक है, जात पात कुछ इसको इसको ऊपर रखना होगा। It's not about जात पात। अगर जात पात होता तो फिर भारत में मस्जिद बनने ही नहीं देता कोई। अगर आज का गवर्नमेंट जो है ये अगर हिंदू मूवमेंट चलाते हैं, अगर किसी का मानना ऐसा है, तो फिर भारत में मस्जिद ही नहीं बनता। लेकिन बन रहा है चारों तरफ, कोई दिक्कत तो नहीं है, सब अपने अपने मर्जी का कर सकता है भारत में, संविधान में ऐसा है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, सब अपने मर्जी का करो, जो भी है अपने अपने हिसाब से चलो, कोई दिक्कत नहीं, कर तो रहा है, किसको क्या मना कर रहा है। लेकिन जब बात एक सौ करोड़ लोगों की आस्था का होता है, कस्टम्स का होता है, तो उसको लेके सुप्रीम कोर्ट भी भावुक हो गया ना, भाई हाँ सब बात तो सही है, रामलाला फिर कहाँ है?
इतिहास गवाह है, रामलला का जन्मभूमि है। आप लोग केस को पढ़ो तो समझोगे खेल क्या है, ठीक है। It's not about secularism, हर बात में सेकुलरिज्म को नहीं खींचना चाहिए। You have to understand this facts and reality. लोगों का आस्था, जस्टिस, इट्स ऑल फैक्ट्स, ये सब मैटर करता है, ये सब चीज मैटर करता है। कश्मीर इशू पे, कश्मीर इशू पे भी तो जस्टिस अभी बाकी है, बहुत बड़ा जस्टिस बाकी है सर। मैं तो वेट कर रहा हूँ कि ये जस्टिस कब दिया जाएगा। मुसलमानों से कोई प्रॉब्लम नहीं है, बट अगर किसी के साथ अन्याय होता है तो उसके लिए आवाज तो उठाओ। सिर्फ सेकुलरिज्म सेकुलरिज्म क्यों करते रहते हो? कश्मीर से जो पंडितों को वहां से मार के भगाया गया, उनको घर तो वापस दो भाई। हाँ नहीं, वो सब वो सब एडजस्ट करके चलेगा, because ये लोग मार दंगा नहीं कर सकता, तो फिर क्या कश्मीरी पंडित को अपने जगह में रहने का अधिकार नहीं है? ज्यादा पुराना बात नहीं है, नब्बे साल का बात है, अभी भी जस्टिस बाकी है। कुछ नहीं, उसको अपना घर दिलवाना है, किसी को मारना पीटना कुछ नहीं करना है। ठीक है, गलती हो गया, पाकिस्तान ने वहां से बेसिकली सबके मन में कान खाया और अंदर अंदर ही अंदर में एक सिविल वॉर क्रिएट किया। आप लोगों को ये सब खबर होना चाहिए, जिसका लॉ अभी भी चल रहा है, कोर्ट में अभी भी को, के, केस पेंडिंग है, जस्टिस अभी भी बाकी है। ये सारे के सारे जो ओरिजिनल कश्मीरी ब्राह्मण है, कश्मीर में बहुत सारे के सारे ब्राह्मण ही एक्चुअली, ठीक है। और बाद में जो पुराने जमाने मतलब एक्चुअली सिक्सटीन हंड्रेड सिक्सटीन सेंचुरी में काफी सारे लोगों को कन्वर्ट कर दिया गया था और वहां पर मुस्लिम शासन चल गया था। ठीक है, जो बदला नहीं, ठीक है, जो अपने कल्चर में था, अब उनको मारोगे क्यों, मार के भगाओगे क्यों? आज एक भी पंडित नहीं है कश्मीर में, सब भारत के इधर उधर में, दिल्ली के चौराहे में, वो कश्मीर में जो लोग कभी गर्मी नहीं देखा, वो, वो अड़तालीस डिग्री टेम्परेचर में आके र-, रास्ते में ठेला लगा के अपना गुजारा किया है, अभी भी कर रहा है, क्योंकि नब्बे का बात है, ज्यादा पुराना दिन हुआ नहीं, बस बीस तीस साल का बात है। किसी को ऐसे किसी का घर नहीं उजाड़ सकते, बहुत खराब बात है। बांग्लादेश में सेम टू सेम हुआ है, ठीक है, बांग्लादेश अलग कंट्री है, अब करेंगे तो फिर इंटरनेशनल वार हो जाएगा, फिर कश्मीर तो अलग कंट्री नहीं है। तो you have to understand this kind of things. Basically what, what is customs, what is लोगों का मानना, पॉपुलर कॉन्शियसनेस, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। इसी मैटर पे मेरे को ये सेविंग इसका बात याद आ गया। हो सकता है आपको साउंड थोड़ा दूसरा टाइप का लगे, but sir just try to understand, it's all about justice. न्याय दो, न्याय करना है। Law has its source in the common consciousness. Sir ये कॉमन कॉन्शियसनेस क्या है, मैं क्यों ये सब बात कर रहा हूँ? ये वोल्क, वोल्कचिस्ट बोलते हैं इनको। वोल्कचिस्ट का मतलब है सर, आप लोग ये जर्मन गाड़ी कंपनी का नाम सुने हो सर? चलो सर सीरियस नोट से आ जाओ थोड़ा, ठीक है, जस्टिस तो फिर से एस्टेब्लिश करना ही है। सर आप लोग वोक्सवैगन गाड़ी का नाम सुने हो? हेलो, आप लोग वोक्सवैगन गाड़ी का नाम सुने हो कि नहीं?
ओ सर बोलो।
হ্যাঁ দাদা।
हाँ, ये वोक्सवैगन कहाँ का है? जर्मन का है ना?
হ্যাঁ।
ये वोल का मतलब क्या है जानिए इसके हो? वोल का मतलब क्या है, किसी को आइडिया है? तथा वोल का मतलब क्या है?
না
वोल का मतलब होता है पीपल, ठीक है। मतलब वोक्सवैगन का मतलब क्या हो गया? जनता का कार, समझे? Law has its source in the common consciousness of the people. Common consciousness मतलब उस एरिया का जो लोग है उनका जो कॉमन कॉन्शियसनेस है, अगर सब कोई एक मैटर पे आवाज करता है, कुछ तो बात है भाई, सब कोई एक ही बात क्यों करेगा? हाँ, मतलब बात यही है सर कि हर कोई एक ही मैटर पे, जब कोई पूजा होता है हमारे देश में, अगर आप देखते हो, जैसे जब दुर्गा पूजा होता है, एग्जाम्पल मैं दुर्गा पूजा ही ले लेता हूँ because Durga Puja is very famous in India, ठीक है। अब दुर्गा पूजा सबसे ज्यादा फेमस कहाँ है? बंगाल में। बंगाल में दुर्गा पूजा में फेस्टिव चलता है। अब वही दुर्गा पूजा अगर आप देखोगे तो गुजरात में भी हो रहा है, वो लोग नवरात्रि मनाते हैं, दुर्गा माता की पूजा करते हैं, है ना, वो लोग शेरों वाली बोलते हैं, है ना, क्योंकि वो शेर में सवारी होके चलते हैं। राजस्थान में भी जाओ, they also call that Navratri, ठीक है। दिल्ली में तो दुर्गा पूजा के टाइम पे नवरात्रि पूरा भारत में मनाया जाता है। दिवाली, दिवाली के टाइम पे पूरा भारत में दिवाली होता है। काली का, काली माता का पूजा, ठीक है, काली माता का पूजा not just in Bengal, Kali Mata Assam में, साउथ में जाओगे ना, वो लोग दूसरे नाम पे पुकारते हैं काली माता को, मोस्ट प्रोबेबली भैरव देवी बोल के पुकारते हैं, काली का ही एक इनकारनेशन है, ठीक है। So just try to understand कि इतना सारा भगवान का नाम इतना बड़ा देश में सबको ही कैसे लेता है, कुछ तो बात है, चाहे आप कभी उसको आंखों में देखो या ना देखो, लेकिन एक साथ इतना सारा लोग जब किसी मुद्दे पे बात एक ही मैटर में कर रहा है। कई लोग तो आजकल जैसे हम लोग sir so called English education में बड़े हुए हैं, हमें उतना पता नहीं चलता बिकॉज हमें हमारा एजुकेशन थोड़ा पुराना चीज हमको भुला दिया गया। लेकिन कॉन्शियसनेस देखो आप हमारे देश का कि जो बात यहाँ पर कश्मीर में बोला जा रहा है वही बात कोलकाता में बोला जा रहा है, वही बात यहाँ पर कोयम्बटूर में, केरला में बोला जा रहा है, वही बात गुजरात में भी बोला जा रहा है। तो फिर एक ही भगवान को सभी कोई क्यों पुकार रहे हैं? क्या ऐसा क्या हो गया कि भाई इतना बड़ा देश में कोई छोटा मोटा कंट्री तो भारत है नहीं, तीन तीन हजार चार चार हजार किलोमीटर का डिस्टेंस हो जाता है इधर उधर करके, दो हजार तीन हजार किलोमीटर का, लोग एक ही बात कर रहे हैं, कुछ तो बात है। तो ये पॉपुलर क्या है? कॉन्शियसनेस है। सो इसको लॉ बहुत बड़ा मान्यता देता है। Law should always conform to the popular consciousness. Law has its source in the common consciousness. Legislation is the last stage of law making. Law बनाने का सबसे लास्ट स्टेज होता है लेजिस्लेशन, जो हमें कॉन्स्टिट्यूशन के थ्रू से देखने को मिलता है। And therefore the lawyer और the jurist is more important than the legislator.
Lawyer and jurist is more important जो लॉ बनाते हैं उससे भी ज्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं जो लॉयर्स होते हैं, जो लॉ को लेके मतलब सोल्यूशंस ढूंढते हैं, और जो जूरिस्ट होते हैं, ठीक है, ये और भी इंपॉर्टेंट माना जाता है लेजिस्लेचर से, लेजिस्लेटर से भी ज्यादा। So according to Sir Henry Maine, the word law has come down to us to close association with two notions, the notion of order and the notion of force. ये थोड़ा और सिंपल वे में बताएं, लॉ क्या है? Law is the notion of order and the notion of force. Law एक नोशन है ऑर्डर का, ठीक है, मतलब जैसे बोला गया वैसे करो, और फोर्स मतलब अगर नहीं मानोगे तो जबरदस्ती मनवाया जाएगा। एग्जैक्टली सर, नहीं मानोगे तो जबरदस्ती मनवाया जाएगा। यस, कुछ कर नहीं सकते, कई बार ऐसे सोसाइटी में जरूरत पड़ता है। जब सोसाइटी समझदार नहीं होता, जब सोसाइटी मतलब क्या बोलूँ सर, इलिटरेट लोगों का एक पागलपंती चलता है, ठीक है, जब सोसाइटी इनडिसिप्लिन हालत में चलता है, लोगों को समझाना मुश्किल है, तो ऐसे सिचुएशंस में फोर्सफुली ही काम करवाना पड़ता है, कुछ कर नहीं सकते, सिचुएशन टू सिचुएशन वेरी करता है। इसलिए देखो इतना सारा तब से बात करे जा रहे हैं, अलग अलग लोग अलग अलग डेफिनेशन दे रहे हैं। हाँ सर, आप लोग खो नहीं गए सर डेफिनेशन में? अभी भी कितना सारा डेफिनेशन दे दिया आप लोगों को, नेचुरल, पॉजिटिविस्टिक, हिस्टोरिकल, ठीक है। अभी कहाँ जाएंगे सर? अभी थोड़ा सा सोशियोलॉजिकल डेफिनेशन में चलते हैं, सामाजिक मैटर पे बात करने वाले लॉ वाले लोग। Duguit defines law as essentially and exclusively a social fact. ये एकदम समाज का मैटर है sir. Herring defines law as the form of guarantee of the condition of life of society. समाज की जीवन यात्रा assured by the state's power of constraints. समाज में जो बाधाएं हैं, state's power of constraints है, उसको और थोड़ा इजी करना। There are three essential of this definition. First, in this definition, law is treated as only one means of social control. Second, law is the several social purpose. Third, it is coercive in character. Sir, coercive मतलब अगेन वही बात कि इसको फोर्सफुली चपा मतलब लगाया जाता है। कोर्सिव, कोर्सिव क्या का मतलब होता है? जो फोर्स हो, फोर्सफुली आपको लॉ मानना पड़ता है, ठीक है। रॉस्को पाउंड, इन्होंने भी लॉ के, ये भी बड़ा फेमस है सोशियोलॉजिकल डेफिनेशंस में। Roscoe Pound analyse the term law in the twentieth century. कब बताया सर? ट्वेंटियथ सेंचुरी को। ट्वेंटियथ मतलब बेसिकली नाइनटीन से टू हंड्रेड के बीच, टू थाउजेंड के बीच में। As a predominantly an instrument of social engineering. Sir ये कहता है कि लॉ एक सोशल इंजीनियरिंग है in which conflicting poles of political, किसमें कॉन्फ्लिक्ट होता है? पॉलिटिकल कॉन्फ्लिक्ट, फिलोसॉफिकल कॉन्फ्लिक्ट, मतलब देखने का दर्शन अलग है, ठीक है। जैसे सर फिर पे धर्म का बात करना पड़ेगा, क्रिश्चियन का सोच, हिंदू का सोच, मुसलमान का सोच मैच नहीं करता है डे टू डे लाइफ में, तो फिलोसॉफी डिफरेंट हो गया ना, दर्शन डिफरेंट हो गया, ठीक है।
हिंदुओं के कॉन्सेप्ट में हम लोग एक्चुअली कॉन्सेप्ट सभी का सेम है, बट कोई समझता नहीं है। सबका कॉन्सेप्ट सेम है। अगर आप रामकृष्ण परमहंस का कभी बात सुने हो, विवेकानंद जी का गुरु का, बड़ा ही सिंपल तरीके से बोलते हैं कि भाई धर्म कितना भी हो, जैसे नदी कहीं से भी निकले, जाना तो समंदर में ही है। रामकृष्ण देव बहुत प्यार से बताते हैं, तो क्योंकि रामकृष्ण देव जब बात कर रहे थे उस टाइम पे भी हिंदू मुस्लिम क्रिश्चियन का बहुत बड़ा प्रॉब्लम था समाज में, आज भी है थोड़ा बहुत, ठीक है। तो <laughs> अलग अलग लोगों का सोच है, अलग अलग फिलोसॉफी है। तो रामकृष्ण जी को बहुत सारे लोग पूछते थे, हिंदू मुस्लिम क्रिश्चियन आते थे और उनको पूछते थे कि ये कौन बेहतर है, कौन है कि हिंदू अच्छा है कि मुसलमान अच्छा है कि क्रिश्चियन अच्छा है या कोई भी जो भी यहूदी अच्छा है। तो रामकृष्ण भगवान बोलते थे <laughs> बोलते अरे आप लोग नहीं समझते। वो बंगाली में बोलता था कि भाई नदी कहीं से भी, वो अलग अलग पर्वतों से ही निकलेगा, पहाड़ी से ही निकलेगा, लेकिन जाना तो समंदर में ही है। तो फिर अलग अलग धर्म कहीं से भी निकले, चाहे वो भारत से हो या अरब से हो या यूरोप से, हाँ अल्टीमेटली आपको लेके जाएगा वही भगवान, अल्लाह, सुप्रीम पावर। साइंस वाले लोग बोलते हैं सुप्रीम पावर, उनको भगवान पे विश्वास नहीं है, ठीक है, तो सुप्रीम पावर का नाम देता है, ठीक है। हम लोग सुप्रीम पावर को जो भगवान मानते हैं, मैं मानता हूँ भगवान को, हम लोग सुप्रीम पावर को क्या गलत कर दिया सर, गॉड का नाम दे दिया, गॉड का नाम दे दिया, भगवान का नाम दे दिया, अल्लाह का नाम दे दिया, इट्स लाइक दैट, ठीक है। तो जाना तो है सर कहीं कहीं तो जाके मिलेंगे, जिसको भारत में सर कॉन्सेप्ट है हिंदू रिलीजन में, एक जो भगवान की मूर्ति पूजा में विश्वास रखते हैं और एक जो बिना मूर्ति में विश्वास रखते हैं, जो ओम को मानने वाले सर, ओम, ठीक है, ओम मतलब ब्रह्मांड, ठीक है, कहीं ना कहीं हम लोग परमात्मा में मिल जाएँगे। परमात्मा क्या होता है सर, ये आप बोलोगे स्पिरिचुअलिटी में आ गए, छोड़ो सर, ठीक है। मतलब हम लोग मूर्ति में भी मानते हैं, बिना मूर्ति का भी मानते हैं, पूरा खुला छूट है, आपको जैसा मानना है मानो। जैसे इस्लाम, इस्लाम में भी एक ही गॉड है, सबका मालिक एक। सिख में भी एक ही गॉड माना जाता है, क्रिश्चियन में भी एक गॉड माना जाता है, हिंदू में दोनों कॉन्सेप्ट है। आपको अगर स्पेशलाइज लेना है आप स्पेशलाइज ले लो, ठीक है। अगर आप सिंगल मानना चाहते हो तो सिंगल मानो, ठीक है। जैसे कि जो लोग ओम का बिलीवर होते हैं ना, वो लोग वन गॉड में मानते हैं, एक ओंकार या फिर वन सिंगल गॉड, ठीक है, या फिर एक ब्रह्मांड, ठीक है। वो लोग बेसिकली वो लोग निराकारी होते हैं। निराकार मतलब वो लोग भगवान का कोई आकार नहीं दिखता, ठीक है। जैसे हम लोग जो नॉर्मल लोग होते हैं नॉर्मली, जो मूर्ति पूजा मानते हैं, दुर्गा पूजा, सरस्वती पूजा, ठीक है, सामने मूर्ति बिठा के पूजा करते हैं, ठीक है। और एक हिंदू कल्चर होता है सर जिसमें मूर्तियों का पूजा नहीं होता, निराकारी। इसलिए ब्रह्मा ब्रह्म समाज वाले जो लोग होते हैं ना, उनके स्कूल कॉलेज में सरस्वती पूजा नहीं होता, जानते हो आप लोग? जैसे हमारे कोलकाता में जैसे सिटी कॉलेज ऑफ कॉमर्स या फिर आमा स्टेट सिटी, यहाँ पर सरस्वती पूजा नहीं होता, बिकॉज ये लोग ब्रह्म समाज के हैं, ये ब्रह्म ज्ञान में बिलीव रखते हैं, भगवान के आकार पे बिलीव नहीं करते हैं। जो बेसिकली इस्लाम और इस्लाम और क्रिश्चियंस का भी सेम कॉन्सेप्ट है, ठीक है।
হ্যাঁ
ये लोग आकार पे विश्वास नहीं करता, भगवान का कोई रूप नहीं देता। हम लोग हिंदुओं में क्या है, दोनों कॉन्सेप्ट चलता है, ब्रह्म समाज का कॉन्सेप्ट भी है, मतलब निराकारी कॉन्सेप्ट भी है और आकार वाला कॉन्सेप्ट भी है।
ठीक है, आप चाहो तो भगवान का रूप लगा के पूजा कर सकते हो। आपको लगता है कि सरस्वती भगवान ऐसे हैं तो ऐसे हैं, आपको लगता है कि दुर्गा माता ऐसे हैं, गणेश ऐसा है, कार्तिक ऐसा है, करो ना भाई, आपकी आजादी है, आप जैसे मर्जी करो। कोई और स्पेशलाइज्ड है, विद्या के लिए स्पेशलाइज्ड है, पैसा के धन के लिए स्पेशलाइज्ड है, शक्ति के लिए स्पेशलाइज्ड है, जिसको जैसा मानना है, ठीक है। एक बार एक बड़ा ही फेमस कॉन्सेप्ट था, खेतड़ी बोल के एक बहुत फेमस एक राजा का एरिया था आपका, अभी भी है खेतड़ी राजस्थान में। तो वहाँ का राजा स्वामी विवेकानंद को बुलाया था, ठीक है, इनविटेशन दिया था। तो इनविटेशन में स्वामी विवेकानंद को पूछ रहे हैं कि आप मूर्ति पूजा पे विश्वास रखते हो, आप इतना बड़ा सन्यासी हो, हाँ आप मूर्ति भी मानते हो, मूर्ति तो मूर्ख लोग मानते हैं, ठीक है। तो स्वामी विवेकानंद ने उस राजा को बोला कि आप एक काम करो महाराज, आपका वो मूर्ति किसका है, वो तो एक फोटो था, फोटो फ्रेम, तो फोटो फ्रेम को नीचे लाया तो किसी से बुलवाया और स्वामी विवेकानंद उसमें ना थूक दिया। Seriously sir, real story, Swami Vivekananda उस पर थूक दिया। तो वो राजा जो थे ना, अपने सेनापति को, सेनापति और राजा जो थे वो एक्चुअली स्वामी विवेकानंद का गर्दन काटने के लिए तलवार लेके हाजिर हो गया, ठीक है। तो स्वामी विवेकानंद बोला कि मैं बहुत शर्मिंदा हूँ ये काम करने के लिए, लेकिन आपको इतना बुरा क्यों लग रहा है, ये तो बस एक फोटो फ्रेम ही है, मूर्ति ही तो है। हेलो, आप लोग कुछ समझ पा रहे हो सर? हाँ, अब राजा कुछ बोला क्या? अब राजा समझ गया। उसके बाद वो राजा स्वामी विवेकानंद को जिंदगी भर के लिए पागल की तरह मानता रहा, पैर पकड़ लिया, पैर पकड़ लिया। और फिर स्वामी विवेकानंद उसको बोला नहीं नहीं ठीक है, अज्ञानता में कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन जब तक वो इंसान अहंकार ना करे अपने अज्ञान, मतलब ज्ञान का मिथ्या अहंकार नहीं करना चाहिए, ठीक है। <laughs> तो मूर्ति पूजा में कोई प्रॉब्लम नहीं है और बिना मूर्ति पूजा में भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है, ठीक है, जिसको जैसा मानना है माने, बस पहुंचना तो वहीं पर है। तो हाँ बोलो सर, बोलो, कोई कुछ कहना चाहते हो?
আমাদের কলেজে দেয় না তো তাই বাইরে
हाँ हाँ বল।
বলছি আমার কলেজে ওই ভেতরে ওই জন্য
পুজো হয় না, পুজো হয় না, তাই তো?
করে কলেজে।
তোরও তোরও সিটি কলেজ না? হুম, ভেতরে হবে না, ব্রহ্ম সমাজ, ব্রহ্ম সমাজের কনসেপ্ট তো, ওই জন্য ওরা निराकार ब्रह्म माने। कभी पूछ, कभी बात करेंगे सर, निराकार ब्रह्म और आकार ब्रह्म में, कभी साकार ब्रह्म, कभी बात कर लेंगे सर, डोंट वरी।
হ্যাঁ।
ये जो वेदांत होता है ना सर, वो वेदांत इसके बारे में बहुत अच्छा बात करता है। कभी अगर आप लोग बातचीत करने का मन करे तो मैं बात करूंगा, ठीक है। <laughs> चलो अभी रॉस्को पाउंड पे बात करते हैं।
मुझे इतना ज्ञान तो नहीं है, जितना थोड़ा बहुत पढ़ता हूँ, समझने का कोशिश करता हूँ, बस उतना ही आपसे शेयर कर लेता हूँ और कुछ नहीं, इतना ज्ञानी नहीं हूँ मैं। Roscoe Pound analyzed the term law in the 20th century background and predominantly an instrument of social engineering. तो इनका मानना है कि लॉ क्या है, it's social engineering, कि सोशल मैटर को ठीक करने का एक इंजीनियरिंग है, इन विच जिसमें पॉलिटिकल कॉन्फ्लिक्ट हो सकता है, फिलोसॉफिकल कॉन्फ्लिक्ट हो सकता है, जैसे कि धर्म के बेसिस में है सर हमारे देश में, है ना, इकोनॉमिक इंटरेस्ट है ना, आर्थिक इंटरेस्ट में भी कॉन्फ्लिक्ट हो सकता है, ठीक है। कोई बोलेगा कि भाई जैसे आर्थिक मैटर पे जैसे देखो ना, किसी का मानना है कि सरकारी बिजनेस चला ले, किसी का मानना है कि नहीं प्राइवेट बॉडी बिजनेस चला ले, ठीक है, किसी का मानना है कि नहीं दोनों मिक्सड अप करके बिजनेस चला ले, ये इकोनॉमिक इंटरेस्ट में है, है ना। जैसे जो सोशल, सोशलिज्म का झंडा गाड़ते हैं उनका क्या मानना है कि गवर्नमेंट को बिजनेस चलाना चाहिए, सभी कंट्रोलिंग बिजनेस गवर्नमेंट के हाथ में होना चाहिए। जो कैपिटलिज्म के झंडा गाड़ते हैं उनका मानना है कि प्राइवेट पे सब कुछ दे दो, गवर्नमेंट तुम बस एडमिनिस्ट्रेशन संभालो। लेकिन भारत क्या करता है, थोड़ा कैपिटलिज्म को भी सुन लेता है और थोड़ा सोशलिज्म को भी सुन लेता है, मिक्सड अप करके बना के रखा है, ठीक है, एज पर the need. ऐसे सुभाष चंद्र बोस तो बोला था कि स्टार्टिंग ऑफ द इंडिपेंडेंस के बाद सुभाष बोस का मानना था कि कम से कम पहला 10 साल भारत में प्योर सोशलिज्म होना चाहिए, मतलब एकदम full control of government everything. ऐसे शुरू में वैसा ही था बट प्रॉपरली नहीं था, ठीक है। मतलब गवर्नमेंट एक्चुअली ये कुछ नहीं चाहता था, ये जो वोक्स है ना, वोक्स मतलब पीपल जो है ना, इसके ऊपर कुछ चीजें जबरदस्ती थोप के इनको थोड़ा सा ना सीधा करना था। ये स्टार्टिंग में ना पब्लिक के ऊपर ना फोर्स थोड़ा कम हुआ है, इसलिए ना भारत का जो पॉपुलेशन ये पीपल है ना, इसका जो स्पाइनल है ना वो टेढ़ा रह गया है, ठीक है, ये थोड़ा ना सीधा नहीं हो पाया। इसको शुरुआत में ना थोड़ा सा ना मतलब प्रेशर क्रिएट करना चाहिए था, मार धमका के नहीं, थोड़ा सा लॉ बना के, ठीक है, सीधा हो जाओ भाई, कंट्री ऐसा चलेगा, 10 साल चला लो फिर ऑटोमेटिक सुधर जाता। जरूरी था, सिचुएशन वाइज जरूरी होता है, because इतना दिन ब्रिटिश का गुलामी चलने के बाद लोगों को एक करने के लिए ना ऐसा जरूरी था। 10 साल, और उसके बाद बोला था सुभाष बोस ने कि उसके बाद डेमोक्रेटिकली चूज होगा कि कौन भारत का मतलब क्या होगा, जनता कैसे चलेंगे, सब डेमोक्रेटिकली चलेगा, उसके बाद फ्रीडम दे दिया जाएगा सबको। तो ऐसा सुभाष बोस का इंडिया सोच था 1947 के टाइम पे। So very interesting concept sir, जितना जानेंगे जितना पढ़ेंगे पागल ही होते जाएँगे। तो Roscoe Pound thinks of law as a social institution of to satisfy social wants, the claims and demands and expectations involved in the existence of the civilized society by giving effect to as much as may be satisfied or such claims given effect by ordering of human conduct through politically organized society. बस यही तो कहा है, पॉलिटिकली ऑर्गेनाइज्ड सोसाइटी के अंदर सोशल मैटर को फुलफिल करना है, सोशल डिमांड को फुलफिल करना है, जिसको सोशल इंजीनियरिंग का नाम दिया गया।
And there is a realist definition of law. Last concept of definition, realistic definition. इसमें कुछ फेमस लॉ मेकर्स हैं यहाँ पर, जूरिस्ट हैं। Realist define law in the term judicial process. According to Holmes, law is a statement of the circumstances in which public force will be brought to bear upon through courts. Court में आते हैं। According to Cardozo, a principle of rule of conduct so established as to justify a prediction with reasonable certainty that will be enforced by courts if its authority is challenged in its principle of rule of law. ठीक है, yes, principle of rule of law में चैलेंज भी हो सकते हैं, रियलिस्टिक सिचुएशंस में चैलेंज किया जा सकता है। From the above definition it follows that law is nothing but a mechanism. Law और कुछ भी नहीं, एक मैकेनिज्म है, एक चलने का तरीका है, regulating of the human conduct in society so that the harmonious cooperation of its members increases. Law ऐसा होना चाहिए, लॉ ऐसा होना चाहिए, लॉ जो हार्मोनियस कोऑपरेशन करे सोसाइटी के अंदर, मेंबर्स के अंदर, ठीक है। It thereby avoids the ruin, ruin by coordinating the divergent conflicting interest of individuals and of society, which in its turn enhances the potentialities and viability of the society as a whole. The state मतलब राज्य, in order to maintain, मतलब state मतलब यहाँ पर country भी हो सकता है, peace and order in society, शांति बरकरार रखना, formulate certain rules of conduct to be followed by people. These rules of conduct are called laws. ये जो rules and conduct है ना, जो देश के अंदर शांति बरकरार रखेगा, इसको कहते हैं law. To summarize, the following are the main characteristic of law and definitions become universal one must incorporate all these elements. Law presupposes states. Law पहले से ही तय किया जाता है। The state makes it authorized to make, state makes or authorized to make or recognize or sanction rules which are called law. राज्य या केंद्र बनाते हैं। For the rules to be effective there are sanctions behind them. उसको इफेक्टिव करने के लिए उसको सैंक्शनिटी के ऊपर ध्यान देना पड़ता है। These rules called laws are made to serve some purpose. इसको सर्व करने का कुछ पर्पस होता है। The purpose may be a social purpose और it may be simply to serve some personal ends of despot. ये सामाजिक पर्पस भी हो सकता है या फिर कुछ समाज में प्रॉब्लम है उसको सुधारने के लिए भी हो सकता है। डेस्पोट मतलब जो डिफिकल्टीज है उसको सुधारने के लिए, पर्सनल एंड्स ऑफ डेस्पोट्स, ठीक है, सुधारा गया ना रिसेंट ट्रेंड में, है ना, जैसे ट्रिपल तलाक जो मुस्लिम में जो एक सोशल पर्सनल प्रॉब्लम था उसको सुधारा गया, रिसेंटली सुप्रीम कोर्ट ने सुधारा। काफी बेहतरीन एक डिसीजन है सर, ठीक है। औरत के डिग्निटी में इज्जत तो होना, मतलब डिग्निटी में हमेशा हमेशा इसको बहुत ज्यादा देखना चाहिए था। समाज इतना मूर्ख नहीं होना चाहिए, चाहे वो किसी भी धर्म का हो, हिंदू के अंदर हो, मुसलमान के अंदर हो, किसी के अंदर हो, समाज को हमेशा बेहतरीन वे में सोचना चाहिए। पुराने चीजों में अगर कुछ गड़बड़ हो गया है उसको समझना चाहिए कि ये जस्टिस है कि अनजस्टिस है।
महाभारत इतना पुराना है, ये किसी भी जगह में अनजस्टिस नहीं किया, हर जगह में जस्टिस किया है। बस प्रॉब्लम ये है कि समय के साथ बहुत सारे चीजों में गड़बड़ हो गया। बस वही ना, नॉलेज जब बेकार हो जाते हैं, कोरप्ट नॉलेज कोरप्ट हो जाने से जो होता है, जब ज्ञान कोरप्ट हो जाए जो प्रॉब्लम होता है। रामायण महाभारत में आपको किसी भी जगह में अनजस्टिस नहीं दिखेगा सर, हर जगह में जस्टिस है, if you understand is purely properly अगर समझोगे तो। जैसे एक पॉइंट उठाते हैं कई बार कोई कोई, ये राम को कई बार कुछ लोग कापुरुष बोलते हैं, क्योंकि उसके पीछे क्या लॉजिक दिखाते हैं, रामायण का बात कर रहा हूं आपको। सीता मैया जब अशोक से, मतलब सॉरी लंक, श्रीलंका से जब इंडिया में राम जी उनको वापस लाया था, तो जो राज्य के लोग थे, प्रजा के लोग थे, प्रजा से एक डिमांड उठा था कि सीता मैया अपवित्र हो गया है, ठीक है, आम जनता है, शूद्र लोग हैं, ऐसा ही बात करता है। तो सीता मैया को वो लोग रानी के रूप से, सम्राज्ञी के रूप से देखना पसंद नहीं कर रहे, क्योंकि वो रावण के वन में, राक्षस के वन में इतना दिन था, तो कुछ गड़बड़ हो गया होगा। तो सीता ने, सीता को सती कहा जाता है सर, मतलब सती मतलब माँ दुर्गा का रूप, ठीक है, जो त्याग के लिए जाना जाता है। तो सीता ने अपने आप को, राम जी ने उनको नहीं बोला था, राम ने उनको नहीं बोला था कि आप अग्नि में चले जाओ, मतलब अग्नि में अग्नि स्नान करो, अपने आप को दाह कर लो, नहीं बोला था राम ने, तो कभी नहीं बोलेगा। लेकिन प्रजा के हित में सीता ने खुद ये डिसीजन लिया था, तभी उनको सती कहा जाता है। त्याग, ये त्याग सिखाया है सर, करुणा सिखाया है कि ठीक है, अगर आपको ऐसा ही लगता है तो हम लोग आपको जबरदस्ती किसी के साथ नहीं, हम त्याग देने के लिए राजी हैं, लेकिन आप लोग समाज में शांति बरकरार रखो। इसका मतलब राम जी का पुरुष नहीं हो गए, वो तो अपने पत्नी को पाने के लिए लंका तक पहुंच गए थे उस जमाने में। वो अपने पत्नी के लिए कुछ भी कर सकता था, इतना प्रेम करते थे, तो अपनी ही पत्नी को वो थोड़ी ना आग में डाल देगा। लोग इसका मतलब नहीं समझा और राम जी को का पुरुष कहते हैं, जिसको नॉलेज नहीं होता। अरे भाई, कोई अपने प्यार का कुर्बान दे रहे हैं, और सीता तो राम जी के कहने पे चलने वाले में से नहीं है ना। सीता मैया तो अपने आप में ही एक नॉलेजेबल पर्सन है, वो खुद अपने आप को अग्नि स्नान करवाया था, अपने पवित्रता को शुद्ध मतलब प्रूव करने के लिए। इसमें सीता मैया थोड़ी ना मैला हो गया या राम जी मैला हो गए, वो तो प्रूव किया कि देखो भाई हम त्याग करने के लिए रेडी हैं। ये आज के सोसाइटी की तरह थोड़ी ना है, आज के सोसाइटी तो त्याग करते ही नहीं है सर, सब भोग करते हैं। इतना बड़ा सीख दिया उस पॉइंट में। नहीं, कुछ कुछ लोग बोलते हैं राम का पुरुष है, हाँ, अपनी बीवी को अग्नि में डाल दिया। अरे भाई आप मतलब नहीं समझे, मतलब समझोगे तो बात मैटर को तो जस्टिस, अगेन जस्टिस, हर बात में जस्टिस।
न्याय दिलवाना है, सोसाइटी में शांति मतलब कायम करना है, राज्य को, भारतवर्ष को कायम करना है, पीस रखना है, ये कॉन्सेप्ट, ठीक है। तो बड़ा पैमाने में सोचो, समझ में आएगा। सोशल पर्पस को सोचो, समाज, समाज व्यवस्था, प्रजा से बढ़कर राजा नहीं हो सकता, प्रजा के लिए राजा बनते हैं, राजा के लिए प्रजा नहीं बनता। ये चीज इसीलिए तो राम जी को इतना मान्यता क्यों दिया गया। अगर कभी राम के जीवन को समझने का कोशिश करोगे ना तो समझोगे, मतलब राम मतलब किसी मतलब गेरुआ झंडा के लिए नहीं, just try to understand the life of Ram, मतलब क्या कुर्बानी दिया उन्होंने, तभी राम जी को लोग भगवान का दर्जा देते हैं। वो रियलिटी में थे, लोगों के अंदर थे, लेकिन उनका जो त्याग है ना, जो उनका कुर्बानी है, ठीक है, जो उनका त्याग है, उसी को एक्चुअली पूजा किया जाता है। कि जो बंदा अपना राज्य तक नहीं लिया, ठीक है, जो इंसान अपने आ, मतलब भाई को बिठा दिया बस वचनबद्ध होके, अपने बीबी को खोया, अपनी बीबी को पाने के बाद भी खोया, मतलब इससे खतरनाक क्या हो सकता है। अपने बच्चों से दूर हुआ, और क्या कर सकता है एक इंसान, किस लिए? जस्ट बिकॉज ऑफ जस्टिस के लिए, इस राज्य में शांति बरकरार रखे, जस्ट बिकॉज ऑफ जस्टिस। अगर मेरे को कुर्बानी देना पड़े तो मैं दे दूंगा। तो इसीलिए राम जी का इतना मान्यता है। इसमें धर्म के साथ मत तोला करो, ट्राई टू अंडरस्टैंड अगर आप सच में भारत को समझना चाहते हो तो। Separate rules and principles are known as laws. Such law may be mandatory, prohibitive or permissive. A mandatory law calls a affirmative act, as in the case of law requiring the payment of taxes. A prohibitive law requires a negative conduct, as in case of law prohibiting the carrying the concealed weapon or running a lottery. A permissive law is one which neither requires for nor forbids actions but allows certain conduct on the part of an individual if he desired to act. तो laws are made effective. क्या बताते हैं? By requiring law को effective बनाने के लिए, by requiring damages to be paid for an injury due to disobedience, ठीक है, by requiring one in some instances to complete complete an obligation he has failed perform, अगर कुछ करने से आप परफॉर्म करने में फेल करते हो उसके लिए लॉ चाहिए। बाय प्रिवेंटिव डिसोबीडियंस, अगर कोई डिसोबीडियंस करते हैं मतलब मानता नहीं है, उनको इफेक्टिव करने के लिए लॉ चाहिए, लॉ का मानना पड़ेगा। By administrating some form of punishment, punishment को एडमिनिस्टर करने के लिए भी, मतलब लॉ को इफेक्टिव करने के लिए पनिशमेंट भी दिया जाता है। तो इतना सारा लॉ बोल दिए सर, साथ में रामायण महाभारत भी बोल दिया आपको आज। I don't know आप लोगों को कितना समझ में आया, बट आई होप कि इतना ज़रूर समझ में आया होगा कि ये लॉ जस्टिस को प्रतिष्ठा करने के लिए, जस्टिस एंड जस्टिस के बीच में डिफरेंस को समझाने के लिए, नॉट जस्ट इन हमारे देश में, all over the world different jurist, different law makers हर बात में एक ही बात कर रहा है। क्या सर एक ही बात किया ना? जो रामायण महाभारत का कॉन्सेप्ट है और ये लॉ मेकर्स या जूरिस्ट का जो मानना है, क्या ये एक पैरामीटर में आ रहा है?
बोलो सर, इसलिए मैंने बार बार रामायण और महाभारत का जिक्र किया आज के क्लास में। मेरा कोई इंटेंशन तो था नहीं, बट बोलते बोलते मेरे मन में आ जा रहा था, ऐसे सोच के नहीं आया था कि मैं आपको आज इतना रामायण महाभारत बताऊंगा। पर जब हर एक पॉइंट पढ़ रहा हूँ मेरे को रामायण महाभारत ही याद आ रहा है। क्या करें sir, try to just to make it easy मैंने रामायण महाभारत को यूज किया और कोई इंटेंशन नहीं था मेरा। अच्छा, सिग्निफिकेंस Of Law के बारे में मैंने लास्ट क्लास में बहुत बात किया, ठीक है। तो नेक्स्ट क्लास में हमें आपको कुछ इंपॉर्टेंट डेफिनेशंस के साथ, डेफिनेशंस तो मैंने बता दिया, बस कुछ कॉन्सेप्ट है सर, जैसे अच्छा ये हाई कोर्ट सुप्रीम कोर्ट ना मैं आपको कॉन्स्टिट्यूशन में बताऊंगा, ठीक है। हाई कोर्ट सुप्रीम कोर्ट को मैं नेक्स्ट क्लास बताऊंगा। कुछ कॉन्सेप्ट है जैसे कि काइंड्स ऑफ प्रेसिडेंट्स, ठीक है, काइंड्स ऑफ प्रेसिडेंट्स, इसके अंदर आपको डॉक्ट्रिन ऑफ स्टेयर डिसाइसिस, ठीक है, ये एक कॉन्सेप्ट है डिसाइसिस, ठीक है, जिसमें रेशियो डिसाइडेंडी एंड और obiter dicta. Sir don't worry, ये सब लैंग्वेज सुन के घबराने का जरूरत नहीं है, लैटिन वर्ड है इसलिए सुनने में ऐसा लगता है। तो मैं आपको नेक्स्ट क्लास में ना पर्सनल लॉ के बारे में बात करूंगा, जिसमें अगेन हिंदू और मुस्लिम लॉ है, ठीक है, और साथ में कुछ डेफिनेशंस वगैरह के अंदर वो, अ, ऑर्बिटर डिक्टा जैसे कुछ कॉन्सेप्ट है, और secondary, uh, source of Indian law के बारे में कुछ बात है जो नेक्स्ट क्लास में बता के मैं आपको ये source Of Law कंप्लीट करूंगा, ठीक है sir.
Okay sir.
Okay sir, details में एक बार source Of Law बता देने से क्या होगा ना, आपको लॉ का मतलब specially general law and Jurisprudence में आपको, आप लोगों को काफी हेल्प मिलेगा कि ये लॉ बनाने के पीछे का पूरा का पूरा कॉन्सेप्ट, चाहे आप कुछ भी लॉ पढ़ो, ठीक है, आपको हमेशा फीलिंग आएगा कि अच्छा इस कारण में लॉ को इसलिए किया गया है। आप हमेशा उसको पीछे रीजन ढूंढोगे, Jurisprudence को ढूंढोगे, दैट इज द रीजन, ठीक है। इंस्टीट्यूट की किताब खोलो और एकदम चालू हो जाओ सर, और जो मैंने नोट्स दिया था लास्ट वीक उसको भी देखते रहो, ठीक है। ओके, चलो इतना ही है फिर आज, फिर नेक्स्ट क्लास में मिलते हैं।
Bye sir.
রাখছি দাদা।
Okay, tata.
Sir.